दोस्तों, इस वीडियो में WhatsApp के खुफिया ट्रिक्स जो गुप्त सेटिंग्स हैं उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप जितने भी सेटिंग्स होंगे और जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट और यूजफुल सेटिंग होंगे, जो एक नॉर्मल WhatsApp यूजर को ज़रूरत पड़ता है उस सेटिंग को और उस सेटिंग के बारे में वह नहीं जानता है, जानता भी है तो ढंग से नहीं जानता है, तो उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा होने वाला है। यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp में पहला सेटिंग यह है कि जब को जब कोई भी आपको ब्लॉक कर देता है तो सिंपली क्या होता है, जैसे आप किसी को ब्लॉक करते हैं तो वह आपको यहाँ पर उसके डीपी और यहाँ पर उसके लास्ट सीन हाइड हो जाते हैं। लेकिन आपको अगर अगर पता करना है कि वो आपको ब्लॉक हंड्रेड पर, ये तो हो गया एक अलग तरीका है, या ऐसे भी हो सकता है लास्ट सीन छुपा दे कोई और अपना डीपी भी हटा दे तो आप सोचेंगे ब्लॉक कर दिया है। इस तरह से नहीं दोस्तों, आपको पता करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सिंपली आपको जैसे पता करना है कि वो हमें ब्लॉक किया है कि नहीं, वह भी कन्फर्म, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो थ्री डॉट थ्री आइकन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको न्यू ग्रुप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू ग्रुप पर क्लिक करते हैं, इस तरह से इस पर क्लिक करके इस पर्सन को सेलेक्ट करके आपको यहाँ से कर लेना है। इसके बाद जब आप यहाँ पर, हालांकि मैं ब्लॉक नहीं किया हूँ, इस तरह से यहाँ पर ब्लॉक जब करेगा तो आपको वहाँ पर इस तरह से शो होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये जो यहाँ इसे ऐड करना चाह रहा हूँ यहाँ पर दे दिया हूँ। अब यहाँ से कुछ भी जी एच कुछ भी ग्रुप नेम डाल दूंगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो करेक्ट का सिंबल है इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये क्रिएटिंग ग्रुप हो गया। अगर आपको पता करना है तो वहाँ पर क्रिएटिंग ग्रुप नहीं आएगा, तो वहाँ पर आपको दूसरा मतलब वहाँ पर you can not add this person का ऑप्शन आएगा। तो समझ लीजिएगा कि ये जो है बंदा मुझे ब्लॉक कर दिया है। तो पहला सेटिंग यह हो गया कि कैसे आप पता कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट रियल कि आपको अगले पर्सन ने ब्लॉक किया है या नहीं। तो यहाँ से आपने ग्रुप बनाने भी सीख गया। यहाँ से दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसलिए बताया कि दो तरह का काम हो जाए, आपको पता भी चल जाए कि, कि कोई ब्लॉक किया है तो कैसे पता करें, और आप ग्रुप भी बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर आके न्यू ग्रुप पर क्लिक करके आप सिंपली किसी एक मेंबर, जितने भी आपके WhatsApp के कॉन्टैक्ट हैं सारे कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके आप यहाँ से उसे ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। ग्रुप में ऐड करने के बाद यहाँ पर ग्रुप का जिस तरह से मैंने G F G H F J N name डाला, उस तरह से आप भी ग्रुप के नेम डालकर क्रिएट पर कर सकते हैं और इस तरह से आपका ग्रुप बन जाएगा। यहाँ पर अब जो भी पो, प, पोस्ट पब्लिक होगा तो ग्रुप में जितने भी मेंबर होंगे उसको जाएंगे। यहाँ से आप इस तरह से देख सकते हैं, ये जो मैसेज किया गया इसमें ये तो वर्क नहीं किया है, मैसेज भी नहीं गया है। तो चलिए उसके बाद दूसरा है यहाँ पर देख सकते हैं न्यू ब्रॉडकास्ट, यानी दोस्तों ये जो सेटिंग्स है आपको मालूम नहीं होगा, अगर होगा भी तो आपको मैं यह बता देता हूँ कि यह जो सेटिंग है न्यू ब्रॉडकास्ट का, यहाँ से आप कम से कम दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ सिम सिंपली मैसेज भेज सकते हैं। जैसे मैं इसे, जैसे यहाँ से हेलो, यहाँ से इसे हेलो किया गया है तो यहाँ से देख सकते हैं हेलो जो सेंड हुआ, इसी तरह का हेलो सेंड करने के लिए आप किसी को भी सोचें, किसी को अगर फॉरवर्ड करते हैं मैसेज तो वहाँ पर फॉरवर्ड लिखा आता है, तो आपको वो नहीं करके इस तरह से ब्रॉडकास्ट में आना है और आपको इस तरह से दो तीन पर्सन चार पर्सन को आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इस तरह से सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आप ये ब्रॉडकास्ट बन गया। अगर यहाँ से मैसेज हम हेलो सेंड करेंगे तो ये चारों को मैसेज चले जाएगा। इस तरह से ये चारों को मैसेज चले जाएगा। जितने भी लोगों को आप यहाँ पर ऐड कर देंगे उन चारों लोगों को, जितने भी लोगों दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ मैसेज जा सकता है। उसके बाद दोस्तों और अगले सेटिंग्स के बात करें, जितने भी मैं सेटिंग्स को देख रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आपको भी यहीं पर क्लिक करके देखना है। तो और उसके अगले सेटिंग है व्हाट्सएप वेब, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इस सेटिंग से आपके व्हाट्सएप हैक है या नहीं वो पता कर सकते हैं। जी हाँ, आपने यहाँ पर व्हाट्सएप हैक है वो पता कर सकते हैं और इससे किसी के व्हाट्सएप को हैक कर सकते हैं और इससे किसी के दूसरे किसी आप अपने किसी दूसरे फ़ोन में इस मोबाइल के व्हाट्सएप को उस मोबाइल में फॉरवर्ड कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं कि जब आपको इस पर व्हाट्सएप वेब पर क्लिक करते हैं, आप कोई दूसरे व्हाट्सएप कोई भी फ़ोन में WhatsApp Q R code scanner download कर लेते हैं, उसको आप इस मोबाइल के व्हाट्सएप से यहाँ से आप उसे इस तरह से स्कैन करते हैं तो वह आपके उस मोबाइल फ़ोन में ये व्हाट्सएप ओपन हो जाएगा। दूसरा, जब आप दोस्तों इसको जब यहाँ से आप इसे ऑन करते हैं तो अगर आपके कोई भी व्हाट्सएप हैक किया रहेगा तो सिंपली आपको यहाँ पर दिखाएगा your WhatsApp has is access फलाना मोबाइल डिवाइस नेम रहेगा। तो सिंपली आप वहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं अगर कोई व्हाट्सएप हैक किया है। तो आपके व्हाट्सएप हैक है या नहीं आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा, उसके लिए मैं कुछ इंतजाम करूँगा। तो चलिए, और आपको मैंने क्या बताया कि इस तरह से व्हाट्सएप हैक और क्यू आर कोड स्कैनर्स, और आप भी चाहते हैं किसी के व्हाट्सएप को हैक करना तो सिंपली आपको करना क्या है, उसके व्हाट्सएप को नहीं, उसके मोबाइल में, उसके मोबाइल के व्हाट्सएप व्हाट्सएप वेब में जाना है और इस तरह से उसके मोबाइल में WhatsApp Q R code download करना है। उसके बाद आप अपने इस मोबाइल से ये निकाल कर आप इस तरह से उसके मोबाइल को अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं इस तरह से स्कैन करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें अगले सेटिंग्स के बारे में, स्टार्ट मैसेज। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी पर्सन आपको काफ़ी जो यूजफुल मैसेज है, जो भी किसी भी पर्सन के मैसेज हैं, जैसे ये मैसेज है, तो यहाँ पर आप जब इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ जो है सिंबल यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखते हैं। तो सिंपली अब इसको चाहते हैं आप स्टार्ट करने के लिए, यहाँ से ये देख सकते हैं स्टार्ट हो गया। तो इसको आप अब कहीं भी जितने भी मैसेज हो, हज़ार दो हज़ार जितने भी मैसेज हो, आप जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट मैसेज हो आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं या कॉपी करके, जैसे कोई भी इम्पोर्टेंट मैसेज आता है, कोई भी लिखा हुआ फोर लाइन का, फाइव लाइन का, जैसे कहें ना सिंपली जो भी WhatsApp ग्रुप में आता है और आप चाहते हैं उसे शेयर करके रखने के लिए और उसे कॉपी करके तुरंत किसी को सेंड करना चाहते हैं, तो सिंपली ये यहीं पर होता है। जब आप कोई भी मैसेज को स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर स्टार मैसेज में आके देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्टार मैसेज सेव हो गया है। जितने भी स्टार मैसेज होंगे वो सारे मैसेज यहाँ पर आपको शो होंगे। आप इसे डायरेक्ट यहाँ से आप कॉपी करके, जो भी है कॉपी करके आप किसी और को मैसेज भेज सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपके डिलीट नहीं होंगे मैसेज। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से आपको ये जो सेटिंग्स दिख रहे हैं, सिंपली आपको इस सेटिंग्स पे आना है। इस सेटिंग में आने के बाद अब WhatsApp के और भी इंटरेस्टिंग सब फीचर्स में जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको प्रोफाइल लगाने के लिए यहाँ पर आप जितने भी चाहें, जितने भी, अगर आप चाहते हैं कि आप WhatsApp पे कोई भी फ़ोटो लगाएं और फुल साइज में फ़ोटो लगाएं, जब भी आप WhatsApp पे कोई भी डीपी लगाते हैं तो फुल साइज में आपका डीपी नहीं लगता है, फ़ोटो कट जाता है। अगर आप चाहते हैं कि WhatsApp पर जो भी डीपी लगाएं वो फुल हो, वह WhatsApp पर डीपी कटे नहीं, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। आपको इस तरह के एक ऐप है पिक्सल लैब, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह के ऐप डाउनलोड कर लेना है और उस फोटो को आपको यहाँ पर लेकर आना है। जैसे ही इसको यहाँ पर इस तरह से ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कैंसिल, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। जो भी फ़ोटो को ये जो टेक्स्ट यहाँ पर दिख रहा है, सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर ये दोस्तों मैं ये बता रहा हूँ कि आप अपने WhatsApp पर कोई भी फ़ोटोज़ को फुल साइज में कैसे लगा सकते हैं, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ। जब को यहाँ से आपको इस पर इस तरह से सेलेक्ट किया हुआ है, इसको करना क्या है, यहाँ पर जो डिलीट का सिंबल दिख रहा है इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना है। जैसे ही आप इस पर डिलीट करते हैं उसके बाद आपको सिंपली ये जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, इस प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है। यहाँ से प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके आपको सिंपली आपके अपने गैलरी में चले जाना है। जैसे ही गैलरी में जाते हैं तो आप यहाँ से आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए, आप जितने भी फ़ोटो को जो भी फ़ोटो है उसको क्रॉप कर सकते हैं या जो भी कर सकते करें। इसके मैं इसलिए क्रॉप कर दे रहा हूँ कि मुझे उतना ही। जैसे यहाँ से इसको क्रॉप करते हैं, क्रॉप करने के बाद देख सकते हैं इस इंटरफेस में आपको यहाँ पर दो दोस्तों मैं यहाँ सब पर बता देता हूँ, ये जो है आपके इस आइकॉन पर क्लिक करना है। इस आइकॉन पर जब क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस आइकॉन पर ऊपर वाले पर जब क्लिक करते हैं तो इमेज साइज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप स्क्वायर साइज या प्रोफाइल प्रोफाइल पिक्चर साइज यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस तरह से सेलेक्ट करने के बाद आप इसे जितने भी बड़े कर सकते हैं या छोटे कर सकते हैं। कोई भी फ़ोटो हो आप इसे यहाँ पर इस तरह से करने के बाद आप इसे स्क्रीनशॉट मार लें या यहाँ से सेव कर लें। इस तरह से सेव कर लेते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से जैसे ही आप इसे स्क्रीनशॉट मैं मार लेता हूँ। स्क्रीनशॉट मारने के बाद अब देख सकते हैं ये फ़ोटो को मैं यहाँ पर अपने WhatsApp में इस तरह से लगा सकता हूँ। कोई भी फ़ोटो हो आपको वहाँ जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आपको वह फ़ोटो को इस तरह से लेना है और यहाँ से आपको इस तरह से आपको सेलेक्ट करके इस तरह से आपको लगा देना है, जिस तरह से जितना यानी कि और भी वो फ़ोटो इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसी तरह से आपके WhatsApp को WhatsApp पर अपने फ़ोटो को लगा सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं लगाऊंगा, ये इसे डीपी लगाने का कोई रीज़न ही नहीं बनता, क्योंकि ये कॉल रिकॉर्डर लगा के डीपी में क्या होगा। तो बैक आते हैं इस तरह से, फिर बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको मालूम है कि यहाँ पर आप अपने WhatsApp पर यहाँ से किसी को कॉन्टैक्ट में सेव किए बगैर आप उसको मैसेज भेज सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप किसी को भी मैसेज, मैसेज उसके मोबाइल के किसी को भी आप मैसेज करना चाहते हैं तो सिंपली उसके मोबाइल में इस तरह से सेटिंग में आना है और इसको कोड को ओपन, ओपन करना है। इस तरह से कोड को स्कैन कीजिएगा तो इस, इस कोड को स्कैन करके कोई भी आपको मैसेज सेंड कर सकता है। कोई भी WhatsApp को इस कोड को स्कैन करके आप अगर किसी को ये कोड हो गया, किसी और किसी और को कोई मैसेज करेगा तो आपके यह कोड को स्कैन करके आपको मैसेज कर सकता है, कॉन्टैक्ट में सेव कर सकता है। उसके बाद अगर आप किसी को सेव करना चाहते हैं तो स्कैन यहाँ से क्यूआर, उसके क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक करके आपके किसी के भी क्यूआर कोड को यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से स्कैन कर सकते हैं। तो ये हो गया बैक, और आप चाहते हैं उसके बाद हो गया अकाउंट। दोस्तों अकाउंट में आने से आपको देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट जो दिख रहा है, यहाँ पर प्राइवेसी दिख रहा है, तो प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्राइवेसी पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी में लास्ट सीन दिखा हुआ लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं, ये लास्ट सीन करने के बाद आपको जिस भी कॉन्टैक्ट नोबडी करते हैं दोस्तों, ये सब आपको हंड्रेड कोई भी कुछ तो हल्का फुल्का मालूम होगा, इसीलिए मैं थोड़ा स्पीड में से बताता चलूँगा दोस्तों, और जो भी जो आपके लिए सूटेबल नहीं होगा मैं उसे स्किप करता जाऊँगा, क्योंकि दोस्तों अगर इसे और भी अच्छे से बताऊँगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो। फिर भी आपको देखना है एज पॉसिबल मैं आपके जितने भी यूजफुल्स होंगे सारे मैं एक्सप्लेन करूँगा, और काफ़ी इंपॉर्टेंट सब भी है अभी मैं बताऊँगा। तो चलिए इस तरह से लास्ट सीन पर क्लिक करना है। अगर लास्ट सीन आप किसी को माई कॉन्टैक्ट या नोबडी कर देते हैं तो आप दूसरे का कोई आपका लास्ट सीन नहीं देख पाएगा और आप अगले आदमी का भी लास्ट सीन आप नहीं देख पाइएगा।
दोनों तरफ से आपको मतलब ये लगा हुआ है। आप किसी को लास्ट सीन हाइड कर दीजिएगा तो आप दूसरे का भी लास्ट सीन नहीं देख पाइएगा, इसीलिए बेहतर करें कि आप एवरीवन करके रखें, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफाइल फ़ोटो को किसको किसको दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके कॉन्टैक्ट प्रोफाइल फ़ोटो देखें तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप चाहते हैं कोई आपके प्रोफाइल फ़ोटो ना देखे तो आप नोबडी कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर एवरीवन या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर दोस्तों अबाउट यह होता है, जैसे यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैक आके बताता हूँ, ये जो मेरा यहाँ पर उर्दू में कुछ दिख रहा है, यहाँ पर उर्दू में जो लिख रहा है ये अबाउट हो गया दोस्तों। अब इस अबाउट को चाहते हैं कि आपके इस अबाउट को कोई ना देखे तो सिंपली आप यहाँ पर अबाउट my contact no या नोबडी कर सकते हैं। स्टेटस चाहते हैं कि आपके कोई कॉन्टैक्ट देखे या कॉन्टैक्ट के अलावा देखे या जिसके साथ शेयर करे वह देखे तो आप वह यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने कॉन्टैक्ट को दिखाने तो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके कॉन्टैक्ट के अलावा कोई और पर्सन देखे तो आप यह सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो पर्सन के साथ मैं स्टेटस शेयर कर रहा हूँ तो उसे शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और उस पर्सन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसे सेलेक्ट करने के बाद मैं अब इसे भी दिखाऊंगा, तो इसको दिखाने के लिए अब मैं भी जो भी स्टेटस लगाऊंगा ओनली यही देख सकता है और उसके अलावा कोई नहीं देख सकता है। तो इस तरह से मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर रीड रिसिप्ट, यहाँ पर दोस्तों ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको मालूम नहीं होगा। रीड रिसिप्ट ये है, if you turn off you won't send और रिसीव रिसिप्ट, मतलब जब आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो पहले आपको उसका डाटा ऑन नहीं रहता है तो सिंगल टिक, अगर उसका डाटा हुआ यानी नेट ऑन रहता है और वह आपके मैसेज को नहीं व्यू करता है तो वहाँ पर एकदम ब्लू टिक, मतलब यहाँ पर दो टिक दिखता है जो कि आपके ब्लैक होते हैं, मतलब जो भी कलर के रहें ये ब्लू टिक रहते हैं। जब आप उनके मैसेज वह सीन कर लेते हैं तो वो आपके ग्रीन टिक डबल टिक दिखते हैं। तो दोस्तों आप चाहते हैं कि उसके मैसेज को आप देख भी लें और आपको वहाँ पर ब्लू टिक उसके फ़ोन में जाए भी ना, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। आप चाहते हैं किसी को मैसेज को देख लें और आप ब्लू टिक ना लगाएं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, कंडीशन यह भी है, आप अगर ऐसा करते हैं तो आपको भी कोई मैसेज भेजेगा तो आप भी, अगर आपके भी मैसेज कोई देख लेगा, आप किसी को भी मैसेज करेंगे तो आपके भी कोई मैसेज देख लेगा तो आपको भी वहाँ पर ब्लू टिक नहीं शो होगा। इसीलिए बेहतर है कि आप यही रखें। तो उसके बाद ग्रुप है, ग्रुप में एवरीवन यहाँ पर आप सेंड कर, यहाँ पर आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं ग्रुप, यानी कौन-कौन आपको ग्रुप में ऐड कर सके। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपको समझ में आ रहा है कि कॉन्टैक्ट माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट वो डन कर सकते हैं। उसके बाद लाइव लोकेशन, यहाँ से आप अपने लोकेशन को शेयर, शेयर कर सकते हैं। खैर आपको लोकेशन शेयर नहीं करना, ये इंपॉर्टेंट। ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आप जब किसी को ब्लॉक करते हैं वो यहाँ से आपको शो होगा। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आके आप ब्लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आपको बैक आना है, यहाँ पर आपके सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी पर क्लिक करते हैं यहाँ से आप इसे शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, यानी ये दोस्तों ये जो है ये पर यहाँ पर पहला ये बता दूं, WhatsApp secure our conversation into encryption, this means your WhatsApp call and status update between you. या WhatsApp दावा कर रहा है कि आप जो भी बातचीत करते हैं, जो भी कन्वर्सेशन आप टू पीपल्स के बीच होता है, वो कोई भी और आपके WhatsApp को नहीं देख सकेगा, वह आपके मैसेज को नहीं देख सकेगा, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट WhatsApp की सेटिंग है। इसी के इसी के चलते तो WhatsApp आज इतने पूरे विश्व में माहिर हैं, पूरे विश्व में नंबर वन मतलब मैसेंजर ऐप है, जिससे कि लोग ट्रस्टेबल है, जिससे वो मैसेज सेंडिंग करते हैं। तो कोई भी बिजनेस रिलेटेड कोई भी मैटर हो तो इस पे करने से आपके जो हैं वो मैसेज सेव रहते हैं। यहाँ पर सो, सो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, जब इसे दोस्तों आप ऑन कर देते हैं, टर्न ऑन, जब इसे टर्न ऑन कर देते हैं तो जब आपके जब आपके कॉन्टैक्ट के कोई भी पर्सन WhatsApp डिलीट कर देता है, फिर से WhatsApp इंस्टॉल करके फिर उसी नंबर पर WhatsApp बनाकर WhatsApp यूज करता है, तो आपको एक मैसेज के रूप में आता है, यानी कि फलाना कॉन्टैक्ट सिक्योरिटी कोड चेंज्ड। आपको उसके नीचे में दिखता होगा कि ये कॉन्टैक्ट का सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, तो वह यही सेटिंग के कारण होता है। आप ध्यान से देख लें दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते हैं कौन सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, सिक्योरिटी एकदम अचानक परेशान हो जाते हैं, तो ये कुछ परेशान होने की बात नहीं है, यानी वह WhatsApp अपने डिलीट करके इंस्टॉल करके फिर से यूज कर रहा है। तो यहाँ पर आपको शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन ऑन होता है। टू स्टेप वेरिफिकेशन, अब भी चाहते हैं कि WhatsApp आपके हैक ना हो या WhatsApp को टू स्टेप में वेरीफाई करना चाहते हैं, जैसे ही आप कोई भी नंबर डालकर WhatsApp में एक ही स्टेप में आप कोड आता है और WhatsApp आपका ओपन हो सकता है। तो आप चाहते हैं WhatsApp आप सिक्योर बनाना और आप चाहते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन WhatsApp में लगाने के लिए, तो आपको सिंपली ये करना है। इससे क्या होगा, आपके पिन वेरिफिकेशन रिक्वायर पिन, जब आप इसे पिन आप जनरेट कर लेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बहुत मतलब दो स्टेप में आप ईमेल भी आपको डालना पड़ेगा, ईमेल पर कोड आएगा या पिन भी डाल सकते हैं। उसके लिए आपको इनेबल पर क्लिक करना होगा और वह आपको पिन डालना होगा जो कोड आएगा। तो सिंपली इसे बैक कर देना है आपके, लेकिन मोस्ट काम का है आप वहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चेंज नंबर है, तो यहाँ पर आप नंबर चेंज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप चेंज नंबर कर सकते हैं। नंबर चेंज यानी WhatsApp को डिलीट किए बगैर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। जो आपका पुराना मोबाइल नंबर है सिंपली वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जो आपका नया नंबर है उसको डाल देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, नंबर चेंज हो जाएगा। अगर होगा तो ओटीपी आएगा, जो नंबर आप नया चेंज नया लगा रहे हैं उस पर ओटीपी आएगा तो ओटीपी डाल देना है। खैर मुझे नहीं लगता कि ओटीपी आएगा। उसके बाद रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ से रिक्वेस्ट इन्फो पे यहाँ पे दोस्तों ये जो दिख रहा है रिक्वेस्ट इन्फो रिपोर्ट, यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दूसरा चीज़ आ रहा होगा रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ पर कुछ आ रहा होगा, मतलब ये जो यहाँ आ रहा है इसकी ये तीन दिन के बाद आता है। यहाँ पर जो भी आ रहा है तो सेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, यानी ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी चाहते हैं कोई किसी से क्या बातचीत किया है क्या है कुछ भी आप चाहते हैं कि आप जितने भी आपके चैट हैं वो सारे चैट आप एक जगह ले लें, जितने भी कॉन्टैक्ट से आपने चैट किया है या वीडियो या ऑडियो जो भी है आपका, उसके लिए यहाँ पर सिंपली कर देना है। तीन दिन बाद आपके इस पे मैसेज आ जाएगा कि your report will be ready to about three D you will few download. अब इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। इसे डाउनलोड करने रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट सेंड और फिर से वो वर्क हो गया।
अब यहाँ रेडी अक्टूबर, यहाँ से मैं इस तरह से सेंड कर दिया हूँ। अब यह आठ अक्टूबर को, आज यहाँ के फाइव तीन दिन में आता है, तो आठ अक्टूबर को यहाँ पर रेडी हो जाएगा। मैंने क्या क्या चैट किया है, क्या मैं ये ऑडियो भेजा हूँ, क्या वीडियो भेजा हूँ, मतलब यही सब यहाँ पर आ जाएगा। तो ये कोई जो लोग नॉर्मल यूजर है उसको कोई ज़रूरी नहीं है। तो यहाँ से बैक आ सकते हैं। उसके बाद आप लेकिन देख सकते हैं दोस्तों, जब यहाँ पर आएगा तो सिंपली आप उसे डाउनलोड करके आप अपने जीमेल पर सेंड करके देख सकते हैं। जो जो आप जिसको जिसको चैट भेजे हैं वो आप देख सकते हैं। उसके बाद डिलीट माई अकाउंट, यहाँ से आप अपने WhatsApp अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद बैक आना है। उसके बाद यहाँ पर चैट में आना है। चैट में आने के बाद आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आप अपने थीम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर वॉलपेपर लगा सकते हैं एंड इंटर की सेंड your message. मैं दोस्तों मैं यहीं पर स्किप करता हूँ और मैं इससे अगले वीडियो, इससे आगे के वीडियोस को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और आपको मैं इस वीडियो, अब इससे यहाँ पर यहाँ से लेकर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं वीडियो को स्किप करता हूँ। यहाँ से ये चैट नोटिफिकेशन और डाटा स्टोरेज और हेल्प के वीडियो अगले वीडियो में दोस्तों अच्छे से एक्सप्लेन किए जाएंगे। आप उस वीडियो के लिए वेट करें, या जब उस वो वीडियो आएगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप इस वीडियो के जाके डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक दोस्तों गुड बाय।
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it, we live for it, we live for
दोस्तों इस वीडियो में WhatsApp के खुफिया ट्रिक्स जो गुप्त सेटिंग्स हैं उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप जितने भी सेटिंग्स होंगे और जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट और यूजफुल सेटिंग होंगे, जो एक नॉर्मल WhatsApp यूजर को ज़रूरत पड़ता है उस सेटिंग को, और उस सेटिंग के बारे में वह नहीं जानता है, जानता भी है तो ढंग से नहीं जानता है, तो उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा होने वाला है। यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp में पहला सेटिंग यह है कि जब को जब कोई भी आपको ब्लॉक कर देता है तो सिंपली क्या होता है, जैसे आप किसी को ब्लॉक करते हैं तो वह आपको यहाँ पर उसके डीपी और यहाँ पर उसके लास्ट सीन हाइड हो जाते हैं। लेकिन आपको अगर अगर पता करना है कि वो आपको ब्लॉक हंड्रेड पर, ये तो हो गया एक अलग तरीका है, या ऐसे भी हो सकता है लास्ट सीन छुपा दे कोई और अपना डीपी भी हटा दे तो आप सोचेंगे ब्लॉक कर दिया है। इस तरह से नहीं दोस्तों, आपको पता करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सिंपली आपको जैसे पता करना है कि वो हमें ब्लॉक किया है कि नहीं, वह भी कंफर्म, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो थ्री डॉट थ्री आइकन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको न्यू ग्रुप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू ग्रुप पर क्लिक करते हैं, इस तरह से इस पर क्लिक करके इस पर्सन को सेलेक्ट करके आपको यहाँ से कर लेना है। इसके बाद जब आप यहाँ पर, हालांकि मैं ब्लॉक नहीं किया हूँ, इस तरह से यहाँ पर ब्लॉक जब करेगा तो आपको वहाँ पर इस तरह से शो होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये जो यहाँ इसे ऐड करना चाह रहा हूँ यहाँ पर दे दिया हूँ। अब यहाँ से कुछ भी जी एच कुछ भी ग्रुप नेम डाल दूंगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो करेक्ट का सिंबल है इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये क्रिएटिंग ग्रुप हो गया। अगर आपको पता करना है तो वहाँ पर क्रिएटिंग ग्रुप नहीं आएगा, तो वहाँ पर आपको दूसरा मतलब वहाँ पर you can not add this person का ऑप्शन आएगा। तो समझ लीजिएगा कि ये जो है बंदा मुझे ब्लॉक कर दिया है। तो पहला सेटिंग यह हो गया कि कैसे आप पता कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट रियल कि आपको अगले पर्सन ने ब्लॉक किया है या नहीं। तो यहाँ से आपने ग्रुप बनाने भी सीख गया। यहाँ से दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसलिए बताया कि दो तरह का काम हो जाए, आपको पता भी चल जाए कि, कि कोई ब्लॉक किया है तो कैसे पता करें, और आप ग्रुप भी बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर आके न्यू ग्रुप पर क्लिक करके आप सिंपली किसी एक मेंबर, जितने भी आपके WhatsApp के कॉन्टैक्ट हैं सारे कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके आप यहाँ से उसे ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। ग्रुप में ऐड करने के बाद यहाँ पर ग्रुप का जिस तरह से मैंने G F G H F J N name डाला, उस तरह से आप भी ग्रुप के नेम डालकर क्रिएट पर कर सकते हैं और इस तरह से आपका ग्रुप बन जाएगा। यहाँ पर अब जो भी पो, प, पोस्ट पब्लिक होगा तो ग्रुप में जितने भी मेंबर होंगे उसको जाएंगे। यहाँ से आप इस तरह से देख सकते हैं, ये जो मैसेज किया गया इसमें ये तो वर्क नहीं किया है, मैसेज भी नहीं गया है। तो चलिए उसके बाद दूसरा है, यहाँ पर देख सकते हैं न्यू ब्रॉडकास्ट। यानी दोस्तों ये जो सेटिंग्स है आपको मालूम नहीं होगा, अगर होगा भी तो आपको मैं यह बता देता हूँ कि यह जो सेटिंग है न्यू ब्रॉडकास्ट का, यहाँ से आप कम से कम दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ सिम सिंपली मैसेज भेज सकते हैं। जैसे मैं इसे, जैसे यहाँ से हेलो, यहाँ से इसे हेलो किया गया है तो यहाँ से देख सकते हैं हेलो जो सेंड हुआ, इसी तरह का हेलो सेंड करने के लिए आप किसी को भी सोचें, किसी को अगर फॉरवर्ड करते हैं मैसेज तो वहाँ पर फॉरवर्ड लिखा आता है, तो आपको वो नहीं करके इस तरह से ब्रॉडकास्ट में आना है और आपको इस तरह से दो तीन पर्सन चार पर्सन को आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इस तरह से सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आप ये ब्रॉडकास्ट बन गया। अगर यहाँ से मैसेज हम हेलो सेंड करेंगे तो ये चारों को मैसेज चले जाएगा। इस तरह से ये चारों को मैसेज चले जाएगा। जितने भी लोगों को आप यहाँ पर ऐड कर देंगे उन चारों लोगों को, जितने भी लोगों दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ मैसेज जा सकता है। उसके बाद दोस्तों और अगले सेटिंग्स के बात करें, जितने भी मैं सेटिंग्स को देख रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आपको भी यहीं पर क्लिक करके देखना है। तो और उसके अगले सेटिंग है WhatsApp वेब, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इस सेटिंग से आपके WhatsApp हैक है या नहीं वो पता कर सकते हैं। जी हाँ, आपने यहाँ पर WhatsApp हैक है वो पता कर सकते हैं और इससे किसी के WhatsApp को हैक कर सकते हैं और इससे किसी के दूसरे किसी आप अपने किसी दूसरे फ़ोन में इस मोबाइल के WhatsApp को उस मोबाइल में फॉरवर्ड कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं कि जब आपको इस पर WhatsApp वेब पर क्लिक करते हैं, आप कोई दूसरे WhatsApp कोई भी फ़ोन में WhatsApp Q R code scanner download कर लेते हैं, उसको आप इस मोबाइल के WhatsApp से यहाँ से आप उसे इस तरह से स्कैन करते हैं तो वह आपके उस मोबाइल फ़ोन में ये WhatsApp ओपन हो जाएगा। दूसरा, जब आप दोस्तों इसको जब यहाँ से आप इसे ऑन करते हैं तो अगर आपके कोई भी WhatsApp हैक किया रहेगा तो सिंपली आपको यहाँ पर दिखाएगा your WhatsApp has is access फलाना मोबाइल डिवाइस नेम रहेगा। तो सिंपली आप वहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं अगर कोई WhatsApp हैक किया है। तो आपके WhatsApp हैक है या नहीं आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा, उसके लिए मैं कुछ इंतजाम करूँगा। तो चलिए, और आपको मैंने क्या बताया कि इस तरह से WhatsApp हैक और क्यू आर कोड स्कैनर्स, और आप भी चाहते हैं किसी के WhatsApp को हैक करना तो सिंपली आपको करना क्या है, उसके WhatsApp को नहीं, उसके मोबाइल में, उसके मोबाइल के WhatsApp WhatsApp वेब में जाना है और इस तरह से उसके मोबाइल में WhatsApp Q R code download करना है। उसके बाद आप अपने इस मोबाइल से ये निकाल कर आप इस तरह से उसके मोबाइल को अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं इस तरह से स्कैन करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें अगले सेटिंग्स के बारे में, स्टार्ड मैसेज। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी पर्सन आपको काफ़ी जो यूजफुल मैसेज है, जो भी किसी भी पर्सन के मैसेज हैं, जैसे ये मैसेज है, तो यहाँ पर आप जब इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ जो है सिंबल यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखते हैं। तो सिंपली अगर इसको चाहते हैं आप स्टार्ट करने के लिए, यहाँ से ये देख सकते हैं स्टार हो गया। तो इसको आप अब कहीं भी जितने भी मैसेज हो, हज़ार दो हज़ार जितने भी मैसेज हो, आप जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट मैसेज हो आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं या कॉपी करके, जैसे कोई भी इम्पोर्टेंट मैसेज आता है, कोई भी लिखा हुआ फोर लाइन का फाइव लाइन का, जैसे कहें ना सिंपली जो भी WhatsApp ग्रुप में आता है और आप चाहते हैं उसे शेयर करके रखने के लिए और उसे कॉपी करके तुरंत किसी को सेंड करना चाहते हैं तो सिंपली ये यहीं पर होता है। जब आप कोई भी मैसेज को स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर स्टार मैसेज में आके देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्टार मैसेज सेव हो गया है। जितने भी स्टार मैसेज होंगे वो सारे मैसेज यहाँ पर आपको शो होंगे। आप इसे डायरेक्ट यहाँ से आप कॉपी करके जो भी है कॉपी करके आप किसी और को मैसेज भेज सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपके डिलीट नहीं होंगे मैसेज। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से आपको ये जो सेटिंग्स दिख रहे हैं, सिंपली आपको इस सेटिंग्स पे आना है। इस सेटिंग में आने के बाद आप WhatsApp के और भी इंटरेस्टिंग सब फीचर्स में जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको प्रोफाइल लगाने के लिए यहाँ पर आप जितने भी चाहें, जितने भी, अगर आप चाहते हैं कि आप WhatsApp पे कोई भी फ़ोटो लगाएं और फुल साइज में फ़ोटो लगाएं, जब भी आप WhatsApp पे कोई भी डीपी लगाते हैं तो फुल साइज में आपका डीपी नहीं लगता है, फ़ोटो कट जाता है। अगर आप चाहते हैं कि WhatsApp पर जो भी डीपी लगाएं वो फुल हो, वह WhatsApp पर डीपी कटे नहीं, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। आपको इस तरह के एक ऐप है पिक्सल लैब, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह के ऐप डाउनलोड कर लेना है और उस फोटो को आपको यहाँ पर लेकर आना है। जैसे ही इसको यहाँ पर इस तरह से ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कैंसिल, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। जो भी फ़ोटो को ये जो टेक्स्ट यहाँ पर दिख रहा है, सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर ये दोस्तों मैं ये बता रहा हूँ कि आप अपने WhatsApp पर कोई भी फ़ोटोज़ को फुल साइज में कैसे लगा सकते हैं, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ। जब को यहाँ से आपको इस पर इस तरह से सेलेक्ट किया हुआ है, इसको करना क्या है, यहाँ पर जो डिलीट का सिंबल दिख रहा है इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना है। जैसे ही आप इस पर डिलीट करते हैं उसके बाद आपको सिंपली ये जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, इस प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है। यहाँ से प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके आपको सिंपली आपके अपने गैलरी में चले जाना है। जैसे ही गैलरी में जाते हैं तो आप यहाँ से आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए, आप जितने भी फ़ोटो को जो भी फ़ोटो है उसको क्रॉप कर सकते हैं या जो भी कर सकते करें। इसके मैं इसलिए क्रॉप कर दे रहा हूँ कि मुझे उतना ही। जैसे यहाँ से इसको क्रॉप करते हैं, क्रॉप करने के बाद देख सकते हैं इस इंटरफेस में आपको यहाँ पर दो दोस्तों मैं यहाँ सब पर बता देता हूँ, ये जो है आपके इस आइकॉन पर क्लिक करना है। इस आइकॉन पर जब क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस आइकॉन पर ऊपर वाले पर जब क्लिक करते हैं तो इमेज साइज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप स्क्वायर साइज या प्रोफाइल, प्रोफाइल पिक्चर साइज यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस तरह से सेलेक्ट करने के बाद आप इसे जितने भी बड़े कर सकते हैं या छोटे कर सकते हैं, कोई भी फ़ोटो हो आप इसे यहाँ पर इस तरह से करने के बाद आप इसे स्क्रीनशॉट मार लें या यहाँ से सेव कर लें। इस तरह से सेव कर लेते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से जैसे ही आप इसे स्क्रीनशॉट मैं मार लेता हूँ, स्क्रीनशॉट मारने के बाद अब देख सकते हैं ये फ़ोटो को मैं यहाँ पर अपने WhatsApp में इस तरह से लगा सकता हूँ। कोई भी फ़ोटो हो आपको वहाँ जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आपको वह फ़ोटो को इस तरह से लेना है और यहाँ से आपको इस तरह से आपको सेलेक्ट करके इस तरह से आपको लगा देना है, जिस तरह से जितना यानी कि और भी वो फ़ोटो इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसी तरह से आपके WhatsApp को WhatsApp पर अपने फ़ोटो को लगा सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं लगाऊंगा, ये इसे डीपी लगाने का कोई रीज़न ही नहीं बनता, क्योंकि ये कॉल रिकॉर्डर लगा के डीपी में क्या होगा।
तो बैक आते हैं इस तरह से, फिर बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको मालूम है कि यहाँ पर आप अपने WhatsApp पर यहाँ से किसी को कॉन्टैक्ट में सेव किए बगैर आप उसको मैसेज भेज सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप किसी को भी मैसेज मैसेज उसके मोबाइल के किसी को भी आप मैसेज करना चाहते हैं तो सिंपली उसके मोबाइल में इस तरह से सेटिंग में आना है और इसको कोड को ओपन ओपन करना है। इस तरह से कोड को स्कैन कीजिएगा तो इस इस कोड को स्कैन करके कोई भी आपको मैसेज सेंड कर सकता है। कोई भी WhatsApp को इस कोड को स्कैन करके आप अगर किसी को ये कोड हो गया, किसी और किसी और को कोई मैसेज करेगा तो आपके यह कोड को स्कैन करके आपको मैसेज कर सकता है, कॉन्टैक्ट में सेव कर सकता है। उसके बाद अगर आप किसी को सेव करना चाहते हैं तो स्कैन यहाँ से क्यूआर, उसके क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक करके आपके किसी के भी क्यूआर कोड को यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से स्कैन कर सकते हैं। तो ये हो गया बैक और आप चाहते हैं उसके बाद हो गया अकाउंट। दोस्तों अकाउंट में आने से आपको देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट जो दिख रहा है, यहाँ पर प्राइवेसी दिख रहा है, तो प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्राइवेसी पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी में लास्ट सीन दिखा हुआ लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूँ, ये लास्ट सीन करने के बाद आपको जिस भी कॉन्टैक्ट नोबडी करते हैं दोस्तों, ये सब आपको हंड्रेड कोई भी कुछ तो हल्का फुल्का मालूम होगा, इसीलिए मैं थोड़ा स्पीड में इसे बताता चलूँगा दोस्तों, और जो भी जो आपके लिए सूटेबल नहीं होगा मैं उसे स्किप करता जाऊँगा, क्योंकि दोस्तों अगर इसे और भी अच्छे से बताऊँगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो। फिर भी आपको देखना है एज पॉसिबल मैं आपके जितने भी यूजफुल्स होंगे सारे मैं एक्सप्लेन करूँगा और काफ़ी इंपॉर्टेंट सब भी है अभी मैं बताऊँगा। तो चलिए इस तरह से लास्ट सीन पर क्लिक करना है। अगर लास्ट सीन आप किसी को माई कॉन्टैक्ट या नोबडी कर देते हैं तो आप दूसरे का कोई आपका लास्ट सीन नहीं देख पाएगा और आप अगले आदमी का भी लास्ट सीन आप नहीं देख पाइएगा। दोनों तरफ से आपको मतलब ये लगा हुआ है, आप किसी को लास्ट सीन हाइड कर दीजिएगा तो आप दूसरे का भी लास्ट सीन नहीं देख पाइएगा। इसीलिए बेहतर करें कि आप एवरीवन करके रखें, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफाइल फ़ोटो को किसको किसको दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके कॉन्टैक्ट प्रोफाइल फ़ोटो देखें तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप चाहते हैं कोई आपके प्रोफाइल फ़ोटो ना देखे तो आप नोबडी कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर एवरीवन या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर दोस्तों अबाउट यह होता है, जैसे यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैक आके बताता हूँ, ये जो मेरा यहाँ पर उर्दू में कुछ दिख रहा है, यहाँ पर उर्दू में जो लिख रहा है ये अबाउट हो गया दोस्तों। अब इस अबाउट को चाहते हैं कि आपके इस अबाउट को कोई ना देखे तो सिंपली आप यहाँ पर अबाउट माई कॉन्टैक्ट नो या नोबडी कर सकते हैं। स्टेटस चाहते हैं कि आपके कोई कॉन्टैक्ट देखे या कोई कॉन्टैक्ट के अलावा देखे या जिसके साथ शेयर करे वह देखे, तो आप वह यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने कॉन्टैक्ट को दिखाने तो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके कॉन्टैक्ट के अलावा कोई और पर्सन देखे तो आप यह सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो पर्सन के साथ मैं स्टेटस शेयर कर रहा हूँ तो उसे शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और उस पर्सन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसे सेलेक्ट करने के बाद मैं अब इसे भी दिखाऊंगा, तो इसको दिखाने के लिए अब मैं भी जो भी स्टेटस लगाऊंगा ओनली यही देख सकता है और उसके अलावा कोई नहीं देख सकता है। तो इस तरह से मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ से बैक आना है।
बैक आने के बाद यहाँ पर रीड रिसिप्ट, यहाँ पर दोस्तों ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको मालूम नहीं होगा। रीड रिसिप्ट ये है, if you turn off you won't send और रिसीव रिसिप्ट, मतलब जब आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो पहले आपको उसका डाटा ऑन नहीं रहता है तो सिंगल टिक, अगर उसका डाटा हुआ यानी नेट ऑन रहता है और वह आपके मैसेज को नहीं व्यू करता है तो वहाँ पर एकदम ब्लू टिक, मतलब यहाँ पर दो टिक दिखता है जो कि आपके ब्लैक होते हैं, मतलब जो भी कलर के रहें ये ब्लू टिक रहते हैं। जब आप उनके मैसेज वह सीन कर लेते हैं तो आपके ग्रीन टिक डबल टिक दिखते हैं। तो दोस्तों आप चाहते हैं कि उसके मैसेज को आप देख भी लें और आपको वहाँ पर ब्लू टिक उसके फ़ोन में जाए भी ना, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। आप चाहते हैं किसी को मैसेज को देख लें और आप ब्लू टिक ना लगाएं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, कंडीशन यह भी है, आप अगर ऐसा करते हैं तो आपको भी कोई मैसेज भेजेगा तो आप भी, अगर आपके भी मैसेज कोई देख लेगा, आप किसी को भी मैसेज करेंगे तो आपके भी कोई मैसेज देख लेगा तो आपको भी वहाँ पर ब्लू टिक नहीं शो होगा। इसीलिए बेहतर है कि आप यही रखें। तो उसके बाद ग्रुप है, ग्रुप में एवरीवन, यहाँ पर आप सेंड कर, यहाँ पर आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं ग्रुप, यानी कौन-कौन आपको ग्रुप में ऐड कर सके। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपको समझ में आ रहा है कि कॉन्टैक्ट माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट वो डन कर सकते हैं। उसके बाद लाइव लोकेशन, यहाँ से आप अपने लोकेशन को शेयर, शेयर कर सकते हैं। खैर आपको लोकेशन शेयर नहीं करना, ये इंपॉर्टेंट। ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आप जब किसी को ब्लॉक करते हैं वो यहाँ से आपको शो होगा। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आके आप ब्लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आपको बैक आना है, यहाँ पर आपके सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी पर क्लिक करते हैं यहाँ से आप इसे शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, यानी ये दोस्तों ये जो है ये पर यहाँ पर पहला ये बता दूँ, WhatsApp secure our conversation into encryption, this means your WhatsApp call and status update between you. या WhatsApp दावा कर रहा है कि आप जो भी बातचीत करते हैं, जो भी कन्वर्सेशन आप टू पीपल्स के बीच होता है, वो कोई भी और आपके WhatsApp को नहीं देख सकेगा, वह आपके मैसेज को नहीं देख सकेगा, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट WhatsApp की सेटिंग है। इसी के इसी के चलते तो WhatsApp आज इतने पूरे विश्व में माहिर हैं, पूरे विश्व में नंबर वन मतलब मैसेंजर ऐप है जिससे कि लोग ट्रस्टेबल है, जिससे वो मैसेज सेंडिंग करते हैं। तो कोई भी बिजनेस रिलेटेड कोई भी मैटर हो तो इस पे करने से आपके जो हैं वो मैसेज सेव रहते हैं। यहाँ पर सो, सो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, जब इसे दोस्तों आप ऑन कर देते हैं, टर्न ऑन, जब इसे टर्न ऑन कर देते हैं तो जब आपके जब आपके कॉन्टैक्ट के कोई भी पर्सन WhatsApp डिलीट कर देता है, फिर से WhatsApp इंस्टॉल करके फिर उसी नंबर पर WhatsApp बनाकर WhatsApp यूज करता है, तो आपको एक मैसेज के रूप में आता है, यानी कि फलाना कॉन्टैक्ट सिक्योरिटी कोड चेंज्ड, आपको उसके नीचे में दिखता होगा कि ये कॉन्टैक्ट का सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, तो वह यही सेटिंग के कारण होता है। आप ध्यान से देख लें दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते हैं कौन सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, सिक्योरिटी एकदम अचानक परेशान हो जाते हैं, तो ये कुछ परेशान होने की बात नहीं है, यानी वह WhatsApp अपने डिलीट करके इंस्टॉल करके फिर से यूज कर रहा है। तो यहाँ पर आपको शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन ऑन होता है। टू स्टेप वेरिफिकेशन अब भी चाहते हैं कि WhatsApp आपके हैक ना हो या WhatsApp को टू स्टेप में वेरीफाई करना चाहते हैं, जैसे ही आप कोई भी नंबर डालकर WhatsApp में एक ही स्टेप में आप कोड आता है और WhatsApp आपका ओपन हो सकता है। तो आप चाहते हैं WhatsApp आप सिक्योर बनाना और आप चाहते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन WhatsApp में लगाने के लिए, तो आपको सिंपली ये करना है। इससे क्या होगा, आपके पिन वेरिफिकेशन रिक्वायर पिन, जब आप इसे पिन आप जनरेट कर लेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बहुत मतलब दो स्टेप में आप ईमेल भी आपको डालना पड़ेगा, ईमेल पर कोड आएगा या आप पिन भी डाल सकते हैं। उसके लिए आपको इनेबल पर क्लिक करना होगा और वह आपको पिन डालना होगा जो कोड आएगा। तो सिंपली इसे बैक कर देना है आपके, लेकिन मोस्ट काम का है आप वहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चेंज नंबर है, तो यहाँ पर आप नंबर चेंज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप चेंज नंबर कर सकते हैं। नंबर चेंज यानी WhatsApp को डिलीट किए बगैर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। जो आपका पुराना मोबाइल नंबर है सिंपली वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जो आपका नया नंबर है उसको डाल देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, नंबर चेंज हो जाएगा। अगर होगा तो ओटीपी आएगा, जो नंबर आप नया चेंज नया लगा रहे हैं उस पर ओटीपी आएगा तो ओटीपी डाल देना है। खैर मुझे नहीं लगता कि ओटीपी आएगा। उसके बाद रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ से रिक्वेस्ट इन्फो पे यहाँ पे दोस्तों ये जो दिख रहा है रिक्वेस्ट इन्फो रिपोर्ट, यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दूसरा चीज़ आ रहा होगा रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ पर कुछ आ रहा होगा, मतलब ये जो यहाँ आ रहा है इसकी ये तीन दिन के बाद आता है। यहाँ पर जो भी आ रहा है तो सेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, यानी ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी चाहते हैं कोई किसी से क्या बातचीत किया है क्या है कुछ भी आप चाहते हैं कि आप जितने भी आपके चैट हैं वो सारे चैट आप एक जगह ले लें, जितने भी कॉन्टैक्ट से आपने चैट किया है या वीडियो या ऑडियो जो भी है आपका, उसके लिए यहाँ पर सिंपली कर देना है। तीन दिन बाद आपके इस पे मैसेज आ जाएगा कि your report will be ready to about three D you will few download. अब इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। इसे डाउनलोड करने रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट सेंड और फिर से वो वर्क हो गया। अब यहाँ रेडी अक्टूबर, यहाँ से मैं इस तरह से सेंड कर दिया हूँ। अब ये आठ अक्टूबर को, आज यहाँ के फाइव तीन दिन में आता है, तो आठ अक्टूबर को यहाँ पर रेडी हो जाएगा। मैंने क्या क्या चैट किया है, क्या मैं ये ऑडियो भेजा हूँ, क्या वीडियो भेजा हूँ, मतलब यही सब यहाँ पर आ जाएगा। तो ये कोई जी जो लोग नॉर्मल यूजर है उसको कोई ज़रूरी नहीं है, तो यहाँ से बैक आ सकते हैं। उसके बाद आप लेकिन देख सकते हैं दोस्तों, जब यहाँ पर आएगा तो सिंपली आप उसे डाउनलोड करके आप अपने जीमेल पर सेंड करके देख सकते हैं। जो जो आप जिसको जिसको चैट भेजे हैं वो आप देख सकते हैं।
उसके बाद डिलीट माई अकाउंट, यहाँ से आप अपने WhatsApp अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद बैक आना है, उसके बाद यहाँ पर चैट में आना है। चैट में आने के बाद आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आप अपने थीम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर वॉलपेपर लगा सकते हैं एंड इंटर की सेंड योर मैसेज। मैं दोस्तों मैं यहीं पर स्किप करता हूँ और मैं इससे अगले वीडियो, इससे आगे के वीडियोस को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और आपको मैं इस वीडियो, अब इससे यहाँ पर यहाँ से लेकर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं वीडियो को स्किप करता हूँ। यहाँ से ये चैट नोटिफिकेशन और डाटा स्टोरेज और हेल्प के वीडियो अगले वीडियो में दोस्तों अच्छे से एक्सप्लेन किए जाएंगे। आप उस वीडियो के लिए वेट करें या जब उस वो वीडियो आएगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप इस वीडियो के जाके डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक दोस्तों गुड बाय।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.
दोस्तों इस वीडियो में WhatsApp के खुफिया ट्रिक्स जो गुप्त सेटिंग्स हैं उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप जितने भी सेटिंग्स होंगे और जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट और यूजफुल सेटिंग होंगे, जो एक नॉर्मल WhatsApp यूजर को ज़रूरत पड़ता है उस सेटिंग को और उस सेटिंग के बारे में वह नहीं जानता है, जानता भी है तो ढंग से नहीं जानता है, तो उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा होने वाला है। यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों सबसे पहले आपको WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp में पहला सेटिंग यह है कि जब को जब कोई भी आपको ब्लॉक कर देता है तो सिंपली क्या होता है, जैसे आप किसी को ब्लॉक करते हैं तो वह आपको यहाँ पर उसके डीपी और यहाँ पर उसके लास्ट सीन हाइड हो जाते हैं। लेकिन आपको अगर अगर पता करना है कि वो आपको ब्लॉक हंड्रेड पर, ये तो हो गया एक अलग तरीका है, या ऐसे भी हो सकता है लास्ट सीन छुपा दे कोई और अपना डीपी भी हटा दे तो आप सोचेंगे ब्लॉक कर दिया है। इस तरह से नहीं दोस्तों, आपको पता करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सिंपली आपको जैसे पता करना है कि वो हमें ब्लॉक क्या है कि नहीं, वह भी कन्फर्म, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो थ्री डॉट थ्री आइकन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको न्यू ग्रुप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू ग्रुप पर क्लिक करते हैं, इस तरह से इस पर क्लिक करके इस पर्सन को सेलेक्ट करके आपको यहाँ से कर लेना है।
इसके बाद जब आप यहाँ पर, हालांकि मैं ब्लॉक नहीं किया हूँ, इस तरह से यहाँ पर ब्लॉक जब करेगा तो आपको वहाँ पर इस तरह से शो होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये जो यहाँ इसे ऐड करना चाह रहा हूँ यहाँ पर दे दिया हूँ। अब यहाँ से कुछ भी जी एच कुछ भी ग्रुप नेम डाल दूंगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो करेक्ट का सिंबल है इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये क्रिएटिंग ग्रुप हो गया। अगर आपको पता करना है तो वहाँ पर क्रिएटिंग ग्रुप नहीं आएगा, तो वहाँ पर आपको दूसरा मतलब वहाँ पर you can not add this person का ऑप्शन आएगा। तो समझ लीजिएगा कि ये जो है बंदा मुझे ब्लॉक कर दिया है। तो पहला सेटिंग यह हो गया कि कैसे आप पता कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट रियल कि आपको अगले पर्सन ने ब्लॉक किया है या नहीं। तो यहाँ से आपने ग्रुप बनाने भी सीख गया। यहाँ से दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसलिए बताया कि दो तरह का काम हो जाए, आपको पता भी चल जाए कि, कि कोई ब्लॉक किया है तो कैसे पता करें, और आप ग्रुप भी बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर आके न्यू ग्रुप पर क्लिक करके आप सिंपली किसी एक मेंबर, जितने भी आपके WhatsApp के कॉन्टैक्ट हैं सारे कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके आप यहाँ से उसे ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। ग्रुप में ऐड करने के बाद यहाँ पर ग्रुप का जिस तरह से मैंने G F G H F J N name डाला, उस तरह से आप भी ग्रुप के नेम डालकर क्रिएट पर कर सकते हैं और इस तरह से आपका ग्रुप बन जाएगा। यहाँ पर अब जो भी पो, प, पोस्ट पब्लिक होगा तो ग्रुप में जितने भी मेंबर होंगे उसको जाएंगे। यहाँ से आप इस तरह से देख सकते हैं, ये जो मैसेज किया गया इसमें ये तो वर्क नहीं किया है, मैसेज भी नहीं गया है। तो चलिए उसके बाद दूसरा है, यहाँ पर देख सकते हैं न्यू ब्रॉडकास्ट। यानी दोस्तों ये जो सेटिंग्स है आपको मालूम नहीं होगा, अगर होगा भी तो आपको मैं यह बता देता हूँ कि यह जो सेटिंग है न्यू ब्रॉडकास्ट का, यहाँ से आप कम से कम दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ सिम सिंपली मैसेज भेज सकते हैं। जैसे मैं इसे, जैसे यहाँ से हेलो, यहाँ से इसे हेलो किया गया है तो यहाँ से देख सकते हैं हेलो जो सेंड हुआ, इसी तरह का हेलो सेंड करने के लिए आप किसी को भी सोचें, किसी को अगर फॉरवर्ड करते हैं मैसेज तो वहाँ पर फॉरवर्ड लिखा आता है, तो आपको वो नहीं करके इस तरह से ब्रॉडकास्ट में आना है और आपको इस तरह से दो तीन पर्सन चार पर्सन को आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इस तरह से सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आप ये ब्रॉडकास्ट बन गया। अगर यहाँ से मैसेज हम हेलो सेंड करेंगे तो ये चारों को मैसेज चले जाएगा। इस तरह से ये चारों को मैसेज चले जाएगा। जितने भी लोगों को आप यहाँ पर ऐड कर देंगे उन चारों लोगों को, जितने भी लोगों दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ मैसेज जा सकता है। उसके बाद दोस्तों और अगले सेटिंग्स के बात करें, जितने भी मैं सेटिंग्स को देख रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आपको भी यहीं पर क्लिक करके देखना है। तो और उसके अगले सेटिंग है व्हाट्सएप वेब, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इस सेटिंग से आपके WhatsApp हैक है या नहीं वो पता कर सकते हैं। जी हाँ, आपने यहाँ पर WhatsApp हैक है वो पता कर सकते हैं और इससे किसी के WhatsApp को हैक कर सकते हैं और इससे किसी के दूसरे किसी आप अपने किसी दूसरे फ़ोन में इस मोबाइल के WhatsApp को उस मोबाइल में फॉरवर्ड कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं कि जब आपको इस पर WhatsApp वेब पर क्लिक करते हैं, आप कोई दूसरे WhatsApp कोई भी फ़ोन में WhatsApp QR code scanner download कर लेते हैं, उसको आप इस मोबाइल के WhatsApp से यहाँ से आप उसे इस तरह से स्कैन करते हैं तो वह आपके उस मोबाइल फ़ोन में ये WhatsApp ओपन हो जाएगा। दूसरा, जब आप दोस्तों इसको जब यहाँ से आप इसे ऑन करते हैं तो अगर आपके कोई भी WhatsApp हैक किया रहेगा तो सिंपली आपको यहाँ पर दिखाएगा your WhatsApp has is access फलाना मोबाइल डिवाइस नेम रहेगा। तो सिंपली आप वहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं अगर कोई WhatsApp हैक किया है। तो आपके WhatsApp हैक है या नहीं आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा, उसके लिए मैं कुछ इंतजाम करूँगा। तो चलिए, और आपको मैंने क्या बताया कि इस तरह से WhatsApp हैक और क्यूआर कोड स्कैनर्स, और आप भी चाहते हैं किसी के WhatsApp को हैक करना तो सिंपली आपको करना क्या है, उसके WhatsApp को नहीं, उसके मोबाइल में, उसके मोबाइल के WhatsApp WhatsApp वेब में जाना है और इस तरह से उसके मोबाइल में WhatsApp QR code download करना है। उसके बाद आप अपने इस मोबाइल से ये निकाल कर आप इस तरह से उसके मोबाइल को अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं, इस तरह से स्कैन करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें अगले सेटिंग्स के बारे में, स्टार्ड मैसेज। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी पर्सन आपको काफ़ी जो यूजफुल मैसेज है, जो भी किसी भी पर्सन के मैसेज हैं, जैसे ये मैसेज है, तो यहाँ पर आप जब इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ जो है सिंबल यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखते हैं। तो सिंपली अगर इसको चाहते हैं आप स्टार्ट करने के लिए, यहाँ से ये देख सकते हैं स्टार हो गया। तो इसको आप अब कहीं भी जितने भी मैसेज हो, हज़ार दो हज़ार जितने भी मैसेज हो, आप जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट मैसेज हो आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं या कॉपी करके, जैसे कोई भी इम्पोर्टेंट मैसेज आता है, कोई भी लिखा हुआ फोर लाइन का फाइव लाइन का, जैसे कहें ना सिंपली जो भी WhatsApp ग्रुप में आता है और आप चाहते हैं उसे शेयर करके रखने के लिए और उसे कॉपी करके तुरंत किसी को सेंड करना चाहते हैं, तो सिंपली ये यहीं पर होता है। जब आप कोई भी मैसेज को स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर स्टार मैसेज में आके देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्टार मैसेज सेव हो गया है। जितने भी स्टार मैसेज होंगे वो सारे मैसेज यहाँ पर आपको शो होंगे। आप इसे डायरेक्ट यहाँ से आप कॉपी करके जो भी है कॉपी करके आप किसी और को मैसेज भेज सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपके डिलीट नहीं होंगे मैसेज। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से आपको ये जो सेटिंग्स दिख रहे हैं, सिंपली आपको इस सेटिंग्स पे आना है। इस सेटिंग में आने के बाद अब WhatsApp के और भी इंटरेस्टिंग सब फीचर्स में जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको प्रोफाइल लगाने के लिए यहाँ पर आप जितने भी चाहें, जितने भी, अगर आप चाहते हैं कि आप WhatsApp पे कोई भी फ़ोटो लगाएं और फुल साइज में फ़ोटो लगाएं, जब भी आप WhatsApp पे कोई भी डीपी लगाते हैं तो फुल साइज में आपका डीपी नहीं लगता है, फ़ोटो कट जाता है। अगर आप चाहते हैं कि WhatsApp पर जो भी डीपी लगाएं वो फूल हो, वह WhatsApp पर डीपी कटे नहीं। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब। आपको इस तरह के एक ऐप है पिक्सल लैब, यहाँ पर देख सकते हैं। इस तरह के ऐप डाउनलोड कर लेना है और उस फोटो को आपको यहाँ पर लेकर आना है। जैसे ही इसको यहाँ पर इस तरह से ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कैंसिल, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। जो भी फ़ोटो को ये जो टेक्स्ट यहाँ पर दिख रहा है, सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर ये दोस्तों मैं ये बता रहा हूँ कि आप अपने WhatsApp पर कोई भी फ़ोटोज़ को फुल साइज में कैसे लगा सकते हैं, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ। जब को यहाँ से आपको इस पर इस तरह से सेलेक्ट किया हुआ है, इसको करना क्या है, यहाँ पर जो डिलीट का सिंबल दिख रहा है इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना है। जैसे ही आप इस पर डिलीट करते हैं उसके बाद आपको सिंपली ये जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, इस प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है। यहाँ से प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके आपको सिंपली आपके अपने गैलरी में चले जाना है। जैसे ही गैलरी में जाते हैं तो आप यहाँ से आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए, आप जितने भी फ़ोटो को जो भी फ़ोटो है उसको क्रॉप कर सकते हैं या जो भी कर सकते करें। इसके मैं इसलिए क्रॉप कर दे रहा हूँ कि मुझे उतना ही। जैसे यहाँ से इसको क्रॉप करते हैं, क्रॉप करने के बाद देख सकते हैं इस इंटरफेस में आपको यहाँ पर दो दोस्तों मैं यहाँ सब पर बता देता हूँ, ये जो है आपके इस आइकॉन पर क्लिक करना है। इस आइकॉन पर जब क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस आइकॉन पर ऊपर वाले पर जब क्लिक करते हैं तो इमेज साइज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप स्क्वायर साइज या प्रोफाइल प्रोफाइल पिक्चर साइज यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस तरह से सेलेक्ट करने के बाद आप इसे जितने भी बड़े कर सकते हैं या छोटे कर सकते हैं, कोई भी फ़ोटो हो आप इसे यहाँ पर इस तरह से करने के बाद आप इसे स्क्रीनशॉट मार लें या यहाँ से सेव कर लें। इस तरह से सेव कर लेते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से जैसे ही आप इसे स्क्रीनशॉट मैं मार लेता हूँ, स्क्रीनशॉट मारने के बाद अब देख सकते हैं ये फ़ोटो को मैं यहाँ पर अपने WhatsApp में इस तरह से लगा सकता हूँ। कोई भी फ़ोटो हो आपको वहाँ जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आपको वह फ़ोटो को इस तरह से लेना है और यहाँ से आपको इस तरह से आपको सेलेक्ट करके इस तरह से आपको लगा देना है, जिस तरह से जितना यानी कि और भी वो फ़ोटो इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसी तरह से आपके WhatsApp को WhatsApp पर अपने फ़ोटो को लगा सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं लगाऊंगा, ये इसे डीपी लगाने का कोई रीज़न ही नहीं बनता, क्योंकि ये कॉल रिकॉर्डर लगा के डीपी में क्या होगा। तो बैक आते हैं इस तरह से, फिर बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको मालूम है कि यहाँ पर आप अपने WhatsApp पर यहाँ से किसी को कॉन्टैक्ट में सेव किए बगैर आप उसको मैसेज भेज सकते हैं।
जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप किसी को भी मैसेज मैसेज उसके मोबाइल के किसी को भी आप मैसेज करना चाहते हैं तो सिंपली उसके मोबाइल में इस तरह से सेटिंग में आना है और इसको कोड को ओपन ओपन करना है। इस तरह से कोड को स्कैन कीजिएगा तो इस इस कोड को स्कैन करके कोई भी आपको मैसेज सेंड कर सकता है। कोई भी WhatsApp को इस कोड को स्कैन करके आप अगर किसी को ये कोड हो गया, किसी और किसी और को कोई मैसेज करेगा तो आपके यह कोड को स्कैन करके आपको मैसेज कर सकता है, कॉन्टैक्ट में सेव कर सकता है। उसके बाद अगर आप किसी को सेव करना चाहते हैं तो स्कैन यहाँ से क्यूआर, उसके क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक करके आपके किसी के भी क्यूआर कोड को यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से स्कैन कर सकते हैं। तो ये हो गया बैक, और आप चाहते हैं उसके बाद हो गया अकाउंट। दोस्तों अकाउंट में आने से आपको देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट जो दिख रहा है, यहाँ पर प्राइवेसी दिख रहा है, तो प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्राइवेसी पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी में लास्ट सीन दिखा हुआ लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूँ, ये लास्ट सीन करने के बाद आपको जिस भी कॉन्टैक्ट नोबडी करते हैं दोस्तों, ये सब आपको हंड्रेड कोई भी कुछ तो हल्का फुल्का मालूम होगा, इसीलिए मैं थोड़ा स्पीड में से बताता चलूँगा दोस्तों, और जो भी जो आपके लिए सूटेबल नहीं होगा मैं उसे स्किप करता जाऊँगा, क्योंकि दोस्तों अगर इसे और भी अच्छे से बताऊँगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो। फिर भी आपको देखना है एज पॉसिबल मैं आपके जितने भी यूजफुल्स होंगे सारे मैं एक्सप्लेन करूँगा, और काफ़ी इंपॉर्टेंट सब भी है अभी मैं बताऊँगा। तो चलिए इस तरह से लास्ट सीन पर क्लिक करना है। अगर लास्ट सीन आप किसी को माई कॉन्टैक्ट या नोबडी कर देते हैं तो आप दूसरे का कोई आपका लास्ट सीन नहीं देख पाएगा और आप अगले आदमी का भी लास्ट सीन आप नहीं देख पाइएगा। दोनों तरफ से आपको मतलब ये लगा हुआ है, आप किसी को लास्ट सीन हाइड कर दीजिएगा तो आप दूसरे का भी लास्ट सीन नहीं देख पाइएगा। इसीलिए बेहतर करें कि आप एवरीवन करके रखें, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफाइल फ़ोटो को किसको किसको दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके कॉन्टैक्ट प्रोफाइल फ़ोटो देखें तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप चाहते हैं कोई आपके प्रोफाइल फ़ोटो ना देखे तो आप नोबडी कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर एवरीवन या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर दोस्तों अबाउट यह होता है, जैसे यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैक आके बताता हूँ, ये जो मेरा यहाँ पर उर्दू में कुछ दिख रहा है, यहाँ पर उर्दू में जो लिख रहा है ये अबाउट हो गया दोस्तों। अब इस अबाउट को चाहते हैं कि आपके इस अबाउट को कोई ना देखे तो सिंपली आप यहाँ पर अबाउट माई कॉन्टैक्ट नो या नोबडी कर सकते हैं। स्टेटस चाहते हैं कि आपके कोई कॉन्टैक्ट देखे या कोई कॉन्टैक्ट के अलावा देखे या जिसके साथ शेयर करे वह देखे, तो आप वह यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने कॉन्टैक्ट को दिखाने तो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके कॉन्टैक्ट के अलावा कोई और पर्सन देखे तो आप यह सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो पर्सन के साथ मैं स्टेटस शेयर कर रहा हूँ तो उसे शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और उस पर्सन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसे सेलेक्ट करने के बाद मैं अब इसे भी दिखाऊंगा, तो इसको दिखाने के लिए अब मैं भी जो भी स्टेटस लगाऊंगा ओनली यही देख सकता है और उसके अलावा कोई नहीं देख सकता है। तो इस तरह से मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ से बैक आना है।
बैक आने के बाद यहाँ पर रीड रिसिप्ट, यहाँ पर दोस्तों ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको मालूम नहीं होगा। रीड रिसिप्ट ये है, if you turn off you won't send और रिसीव रिसिप्ट, मतलब जब आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो पहले आपको उसका डाटा ऑन नहीं रहता है तो सिंगल टिक, अगर उसका डाटा हुआ यानी नेट ऑन रहता है और वह आपके मैसेज को नहीं व्यू करता है तो वहाँ पर एकदम ब्लू टिक, मतलब यहाँ पर दो टिक दिखता है जो कि आपके ब्लैक होते हैं, मतलब जो भी कलर के रहें ब्लू टिक रहते हैं। जब आप उनके मैसेज वह सीन कर लेते हैं तो वो आपके ग्रीन टिक डबल टिक दिखते हैं। तो दोस्तों आप चाहते हैं कि उसके मैसेज को आप देख भी लें और आपको वहाँ पर ब्लू टिक उसके फ़ोन में जाए भी ना, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। आप चाहते हैं किसी को मैसेज को देख लें और आप ब्लू टिक ना लगाएं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, कंडीशन यह भी है, आप अगर ऐसा करते हैं तो आपको भी कोई मैसेज भेजेगा तो आप भी, अगर आपके भी मैसेज कोई देख लेगा, आप किसी को भी मैसेज करेंगे तो आपके भी कोई मैसेज देख लेगा तो आपको भी वहाँ पर ब्लू टिक नहीं शो होगा। इसीलिए बेहतर है कि आप यही रखें। तो उसके बाद ग्रुप है, ग्रुप में एवरीवन, यहाँ पर आप सेंड कर, यहाँ पर आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं ग्रुप, यानी कौन-कौन आपको ग्रुप में ऐड कर सके। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपको समझ में आ रहा है कि कॉन्टैक्ट माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट वो डन कर सकते हैं। उसके बाद लाइव लोकेशन, यहाँ से आप अपने लोकेशन को शेयर, शेयर कर सकते हैं। खैर आपको लोकेशन शेयर नहीं करना, ये इंपॉर्टेंट। ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आप जब किसी को ब्लॉक करते हैं वो यहाँ से आपको शो होगा। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आके आप ब्लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आपको बैक आना है, यहाँ पर आपके सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी पर क्लिक करते हैं यहाँ से आप इसे शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, यानी ये दोस्तों ये जो है ये पर यहाँ पर पहला ये बता दूँ, WhatsApp secure our conversation into encryption, this means your WhatsApp call and status update between you. या WhatsApp दावा कर रहा है कि आप जो भी बातचीत करते हैं, जो भी कन्वर्सेशन आप टू पीपल्स के बीच होता है, वो कोई भी और आपके WhatsApp को नहीं देख सकेगा, वह आपके मैसेज को नहीं देख सकेगा, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट WhatsApp की सेटिंग है। इसी के इसी के चलते तो WhatsApp आज इतने पूरे विश्व में माहिर हैं, पूरे विश्व में नंबर वन मतलब मैसेंजर ऐप है जिससे कि लोग ट्रस्टेबल है, जिससे वो मैसेज सेंडिंग करते हैं। तो कोई भी बिजनेस रिलेटेड कोई भी मैटर हो तो इस पे करने से आपके जो हैं वो मैसेज सेव रहते हैं। यहाँ पर सो, सो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, जब इसे दोस्तों आप ऑन कर देते हैं, टर्न ऑन, जब इसे टर्न ऑन कर देते हैं तो जब आपके जब आपके कॉन्टैक्ट के कोई भी पर्सन WhatsApp डिलीट कर देता है, फिर से WhatsApp इंस्टॉल करके फिर उसी नंबर पर WhatsApp बनाकर WhatsApp यूज करता है तो आपको एक मैसेज के रूप में आता है, यानी कि फलाना कॉन्टैक्ट सिक्योरिटी कोड चेंज्ड, आपको उसके नीचे में दिखता होगा कि ये कॉन्टैक्ट का सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, तो वह यही सेटिंग के कारण होता है। आप ध्यान से देख लें दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते हैं कौन सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, सिक्योरिटी एकदम अचानक परेशान हो जाते हैं, तो ये कुछ परेशान होने की बात नहीं है, यानी वह WhatsApp अपने डिलीट करके इंस्टॉल करके फिर से यूज कर रहा है। तो यहाँ पर आपको शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन ऑन होता है। टू स्टेप वेरिफिकेशन अब भी चाहते हैं कि WhatsApp आपके हैक ना हो या WhatsApp को टू स्टेप में वेरीफाई करना चाहते हैं, जैसे ही आप कोई भी नंबर डालकर WhatsApp में एक ही स्टेप में आप कोड आता है और WhatsApp आपका ओपन हो सकता है। तो आप चाहते हैं WhatsApp आप सिक्योर बनाना और आप चाहते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन WhatsApp में लगाने के लिए, तो आपको सिंपली ये करना है। इससे क्या होगा, आपके पिन वेरिफिकेशन रिक्वायर पिन, जब आप इसे पिन आप जनरेट कर लेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बहुत मतलब दो स्टेप में आप ईमेल भी आपको डालना पड़ेगा, ईमेल पर कोड आएगा या आप पिन भी डाल सकते हैं। उसके लिए आपको इनेबल पर क्लिक करना होगा और वह आपको पिन डालना होगा जो कोड आएगा। तो सिंपली इसे बैक कर देना है आपके, लेकिन मोस्ट काम का है आप वहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चेंज नंबर है, तो यहाँ पर आप नंबर चेंज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप चेंज नंबर कर सकते हैं। नंबर चेंज यानी WhatsApp को डिलीट किए बगैर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। जो आपका पुराना मोबाइल नंबर है सिंपली वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जो आपका नया नंबर है उसको डाल देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, नंबर चेंज हो जाएगा। अगर होगा तो ओटीपी आएगा, जो नंबर आप नया चेंज नया लगा रहे हैं उस पर ओटीपी आएगा तो ओटीपी डाल देना है। खैर मुझे नहीं लगता कि ओटीपी आएगा। उसके बाद रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ से रिक्वेस्ट इन्फो पे यहाँ पे दोस्तों ये जो दिख रहा है रिक्वेस्ट इन्फो रिपोर्ट, यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दूसरा चीज़ आ रहा होगा रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ पर कुछ आ रहा होगा, मतलब ये जो यहाँ आ रहा है इसकी ये तीन दिन के बाद आता है। यहाँ पर जो भी आ रहा है तो सेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, यानी ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी चाहते हैं कोई किसी से क्या बातचीत किया है क्या है कुछ भी आप चाहते हैं कि आप जितने भी आपके चैट हैं वो सारे चैट आप एक जगह ले लें, जितने भी कॉन्टैक्ट से आपने चैट किया है या वीडियो या ऑडियो जो भी है आपका, उसके लिए यहाँ पर सिंपली कर देना है। तीन दिन बाद आपके इस पे मैसेज आ जाएगा कि your report will be ready to about three D you will few download. अब इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। इसे डाउनलोड करने रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट सेंड और फिर से वो वर्क हो गया। अब यहाँ रेडी अक्टूबर, यहाँ से मैं इस तरह से सेंड कर दिया हूँ। अब यह आठ अक्टूबर को, आज यहाँ के फाइव तीन दिन में आता है, तो आठ अक्टूबर को यहाँ पर रेडी हो जाएगा। मैंने क्या क्या चैट किया है, क्या मैं ये ऑडियो भेजा हूँ, क्या वीडियो भेजा हूँ, मतलब यही सब यहाँ पर आ जाएगा। तो ये कोई जी जो लोग नॉर्मल यूजर है उसको कोई ज़रूरी नहीं है, तो यहाँ से बैक आ सकते हैं। उसके बाद आप लेकिन देख सकते हैं दोस्तों, जब यहाँ पर आएगा तो सिंपली आप उसे डाउनलोड करके आप अपने जीमेल पर सेंड करके देख सकते हैं। जो जो आप जिसको जिसको चैट भेजे हैं वो आप देख सकते हैं।
उसके बाद डिलीट माई अकाउंट, यहाँ से आप अपने WhatsApp अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं, काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद बैक आना है, उसके बाद यहाँ पर चैट में आना है। चैट में आने के बाद आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आप अपने थीम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर वॉलपेपर लगा सकते हैं एंड इंटर की सेंड your message. मैं दोस्तों मैं यहीं पर स्किप करता हूँ और मैं इससे अगले वीडियो, इससे आगे के वीडियोस को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और आपको मैं इस वीडियो, अब इससे यहाँ पर यहाँ से लेकर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं वीडियो को स्किप करता हूँ। यहाँ से ये चैट नोटिफिकेशन और डाटा स्टोरेज और हेल्प के वीडियो अगले वीडियो में दोस्तों अच्छे से एक्सप्लेन किए जाएंगे। आप उस वीडियो के लिए वेट करें, या जब उस वो वीडियो आएगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप इस वीडियो के जाके डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक दोस्तों गुड बाय।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.
दोस्तों इस वीडियो में WhatsApp के खुफिया ट्रिक्स जो गुप्त सेटिंग्स हैं उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा करेंगे। आपको स्टेप बाय स्टेप जितने भी सेटिंग्स होंगे और जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट और यूजफुल सेटिंग होंगे, जो एक नॉर्मल WhatsApp यूजर को ज़रूरत पड़ता है उस सेटिंग को, और उस सेटिंग के बारे में वह नहीं जानता है, जानता भी है तो ढंग से नहीं जानता है, तो उसके बारे में इस वीडियो में चर्चा होने वाला है। यह वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए दोस्तों, सबसे पहले आपको WhatsApp ओपन करना है। WhatsApp में पहला सेटिंग यह है कि जब को जब कोई भी आपको ब्लॉक कर देता है तो सिंपली क्या होता है, जैसे आप किसी को ब्लॉक करते हैं तो वह आपको यहाँ पर उसके डीपी और यहाँ पर उसके लास्ट सीन हाइड हो जाते हैं। लेकिन आपको अगर अगर पता करना है कि वो आपको ब्लॉक हंड्रेड पर, ये तो हो गया एक अलग तरीका है, या ऐसे भी हो सकता है लास्ट सीन छुपा दे कोई और अपना डीपी भी हटा दे तो आप सोचेंगे ब्लॉक कर दिया है। इस तरह से नहीं दोस्तों, आपको पता करने के लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर सिंपली आपको जैसे पता करना है कि वो हमें ब्लॉक क्या है कि नहीं, वह भी कन्फर्म, तो उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पर ये जो थ्री डॉट थ्री आइकन है इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको न्यू ग्रुप पर क्लिक करना है। जैसे ही आप न्यू ग्रुप पर क्लिक करते हैं, इस तरह से इस पर क्लिक करके इस पर्सन को सेलेक्ट करके आपको यहाँ से कर लेना है। इसके बाद जब आप यहाँ पर, हालांकि मैं ब्लॉक नहीं किया हूँ, इस तरह से यहाँ पर ब्लॉक जब करेगा तो आपको वहाँ पर इस तरह से शो होगा। मैं यहाँ पर आपको दिखा देता हूँ, ये जो यहाँ इसे ऐड करना चाह रहा हूँ, यहाँ पर दे दिया हूँ। अब यहाँ से कुछ भी जी एच कुछ भी ग्रुप नेम डाल दूंगा। उसके बाद यहाँ पर ये जो करेक्ट का सिंबल है इस पर क्लिक कर दूंगा तो ये क्रिएटिंग ग्रुप हो गया। अगर आपको पता करना है तो वहाँ पर क्रिएटिंग ग्रुप नहीं आएगा, तो वहाँ पर आपको दूसरा मतलब वहाँ पर you can not add this person का ऑप्शन आएगा। तो समझ लीजिएगा कि ये जो है बंदा मुझे ब्लॉक कर दिया है। तो पहला सेटिंग यह हो गया कि कैसे आप पता कर सकते हैं हंड्रेड परसेंट रियल कि आपको अगले पर्सन ने ब्लॉक किया है या नहीं। तो यहाँ से आपने ग्रुप बनाने भी सीख गया। यहाँ से दोस्तों मैं बता देता हूँ कि इसलिए बताया कि दो तरह का काम हो जाए, आपको पता भी चल जाए कि, कि कोई ब्लॉक किया है तो कैसे पता करें, और आप ग्रुप भी बना सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको दिखाया कि यहाँ पर आके न्यू ग्रुप पर क्लिक करके आप सिंपली किसी एक मेंबर, जितने भी आपके WhatsApp के कॉन्टैक्ट हैं सारे कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट करके आप यहाँ से उसे ग्रुप में ऐड कर सकते हैं। ग्रुप में ऐड करने के बाद यहाँ पर ग्रुप का जिस तरह से मैंने G F G H F J N name डाला, उस तरह से आप भी ग्रुप के नेम डालकर क्रिएट पर कर सकते हैं और इस तरह से आपका ग्रुप बन जाएगा। यहाँ पर अब जो भी पो, प, पोस्ट पब्लिक होगा तो ग्रुप में जितने भी मेंबर होंगे उसको जाएंगे। यहाँ से आप इस तरह से देख सकते हैं, ये जो मैसेज किया गया इसमें ये तो वर्क नहीं किया है, मैसेज भी नहीं गया है। तो चलिए उसके बाद दूसरा है, यहाँ पर देख सकते हैं न्यू ब्रॉडकास्ट। यानी दोस्तों ये जो सेटिंग्स है आपको मालूम नहीं होगा, अगर होगा भी तो आपको मैं यह बता देता हूँ कि यह जो सेटिंग है न्यू ब्रॉडकास्ट का, यहाँ से आप कम से कम दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ सिम सिंपली मैसेज भेज सकते हैं। जैसे मैं इसे, जैसे यहाँ से हेलो, यहाँ से इसे हेलो किया गया है तो यहाँ से देख सकते हैं हेलो जो सेंड हुआ, इसी तरह का हेलो सेंड करने के लिए आप किसी को भी सोचें, किसी को अगर फॉरवर्ड करते हैं मैसेज तो वहाँ पर फॉरवर्ड लिखा आता है, तो आपको वो नहीं करके इस तरह से ब्रॉडकास्ट में आना है और आपको इस तरह से दो तीन पर्सन चार पर्सन को आपको इस तरह से सेलेक्ट कर लेना है। जैसे ही आप इस तरह से सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आप ये ब्रॉडकास्ट बन गया। अगर यहाँ से मैसेज हम हेलो सेंड करेंगे तो ये चारों को मैसेज चले जाएगा। इस तरह से ये चारों को मैसेज चले जाएगा। जितने भी लोगों को आप यहाँ पर ऐड कर देंगे उन चारों लोगों को, जितने भी लोगों दो सौ छप्पन लोगों को एक साथ मैसेज जा सकता है। उसके बाद दोस्तों और अगले सेटिंग्स के बात करें, जितने भी मैं सेटिंग्स को देख रहा हूँ दोस्तों यहाँ पर क्लिक करके आपको भी यहीं पर क्लिक करके देखना है। तो और उसके अगले सेटिंग है WhatsApp वेब, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है। इस सेटिंग से आपके WhatsApp हैक है या नहीं वो पता कर सकते हैं। जी हाँ, आपने यहाँ पर WhatsApp हैक है वो पता कर सकते हैं और इससे किसी के WhatsApp को हैक कर सकते हैं और इससे किसी के दूसरे किसी आप अपने किसी दूसरे फ़ोन में इस मोबाइल के WhatsApp को उस मोबाइल में फॉरवर्ड कर सकते हैं। दोस्तों सबसे पहले आपको बता देता हूं कि जब आपको इस पर WhatsApp वेब पर क्लिक करते हैं, आप कोई दूसरे WhatsApp कोई भी फ़ोन में WhatsApp Q R कोड स्कैनर डाउनलोड कर लेते हैं, उसको आप इस मोबाइल के WhatsApp से यहाँ से आप उसे इस तरह से स्कैन करते हैं तो वह आपके उस मोबाइल फ़ोन में ये WhatsApp ओपन हो जाएगा। दूसरा, जब आप दोस्तों इसको जब यहाँ से आप इसे ऑन करते हैं तो अगर आपके कोई भी WhatsApp हैक किया रहेगा तो सिंपली आपको यहाँ पर दिखाएगा your WhatsApp has is access फलाना मोबाइल डिवाइस नेम रहेगा। तो सिंपली आप वहाँ से रिमूव भी कर सकते हैं अगर कोई WhatsApp हैक किया है। तो आपके WhatsApp हैक है या नहीं आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा, उसके लिए मैं कुछ इंतजाम करूँगा। तो चलिए, और आपको मैंने क्या बताया कि इस तरह से WhatsApp हैक और क्यूआर कोड स्कैनर्स, और आप भी चाहते हैं किसी के WhatsApp को हैक करना तो सिंपली आपको करना क्या है, उसके WhatsApp को नहीं, उसके मोबाइल में, उसके मोबाइल के WhatsApp WhatsApp वेब में जाना है और इस तरह से उसके मोबाइल में WhatsApp QR code download करना है। उसके बाद आप अपने इस मोबाइल से ये निकाल कर आप इस तरह से उसके मोबाइल को अपने फ़ोन में यूज कर सकते हैं, इस तरह से स्कैन करके। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको बता दें अगले सेटिंग्स के बारे में, स्टार्ड मैसेज। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं जो भी पर्सन आपको काफ़ी जो यूजफुल मैसेज है, जो भी किसी भी पर्सन के मैसेज हैं, जैसे ये मैसेज है, तो यहाँ पर आप जब इस पर लॉन्ग प्रेस करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ जो है सिंबल यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखते हैं। तो सिंपली अगर इसको चाहते हैं आप स्टार्ट करने के लिए, यहाँ से ये देख सकते हैं स्टार हो गया। तो इसको आप अब कहीं भी जितने भी मैसेज हो, हज़ार दो हज़ार जितने भी मैसेज हो, आप जो भी मोस्ट इम्पोर्टेंट मैसेज हो आप यहाँ पर सेव करके रख सकते हैं या कॉपी करके। जैसे कोई भी इम्पोर्टेंट मैसेज आता है, कोई भी लिखा हुआ फोर लाइन का, फाइव लाइन का, जैसे कहें ना सिंपली जो भी WhatsApp ग्रुप में आता है और आप चाहते हैं उसे शेयर करके रखने के लिए और उसे कॉपी करके तुरंत किसी को सेंड करना चाहते हैं, तो सिंपली ये यहीं पर होता है। जब आप कोई भी मैसेज को स्टार्ट करते हैं, यहाँ पर स्टार मैसेज में आके देख सकते हैं, यहाँ पर ये स्टार मैसेज सेव हो गया है। जितने भी स्टार मैसेज होंगे वो सारे मैसेज यहाँ पर आपको शो होंगे। आप इसे डायरेक्ट यहाँ से आप कॉपी करके, जो भी है कॉपी करके आप किसी और को मैसेज भेज सकते हैं। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट सेटिंग है, आपके डिलीट नहीं होंगे मैसेज। उसके बाद दोस्तों आपको करना क्या है, यहाँ से आपको ये जो सेटिंग्स दिख रहे हैं, सिंपली आपको इस सेटिंग्स पे आना है। इस सेटिंग में आने के बाद अब WhatsApp के और भी इंटरेस्टिंग सब फीचर्स में जा रहे हैं। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं आपको प्रोफाइल लगाने के लिए यहाँ पर आप जितने भी चाहें, जितने भी, अगर आप चाहते हैं कि आप WhatsApp पे कोई भी फ़ोटो लगाएं और फुल साइज में फ़ोटो लगाएं, जब भी आप WhatsApp पे कोई भी डीपी लगाते हैं तो फुल साइज में आपका डीपी नहीं लगता है, फ़ोटो कट जाता है। अगर आप चाहते हैं कि WhatsApp पर जो भी डीपी लगाएं वो फुल हो, वह WhatsApp पर डीपी कटे नहीं, तो उसके लिए मैं आपको बता दूं कि उसके लिए आपको एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगा। उस एप्लीकेशन का नाम है पिक्सल लैब।
आपको इस तरह के एक ऐप है पिक्सल लैब, यहाँ पर देख सकते हैं, इस तरह के ऐप डाउनलोड कर लेना है और उस फोटो को आपको यहाँ पर लेकर आना है। जैसे ही इसको यहाँ पर इस तरह से ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपको कैंसिल, यहाँ पर आपको कुछ नहीं करना है। जो भी फ़ोटो को ये जो टेक्स्ट यहाँ पर दिख रहा है, सिंपली आपको करना क्या है, यहाँ पर ये दोस्तों मैं ये बता रहा हूँ कि आप अपने WhatsApp पर कोई भी फ़ोटोज़ को फुल साइज में कैसे लगा सकते हैं, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। तो चलिए मैं बताता हूँ। जब को यहाँ से आपको इस पर इस तरह से सेलेक्ट किया हुआ है, इसको करना क्या है, यहाँ पर जो डिलीट का सिंबल दिख रहा है इस पर क्लिक करके डिलीट कर देना है। जैसे ही आप इस पर डिलीट करते हैं उसके बाद आपको सिंपली ये जो प्लस का आइकॉन दिख रहा है यहाँ पर आपको लेफ्ट साइड में देख सकते हैं, इस प्लस के आइकॉन पर क्लिक करना है। यहाँ से प्लस के आइकॉन पर क्लिक करके आपको सिंपली आपके अपने गैलरी में चले जाना है। जैसे ही गैलरी में जाते हैं तो आप यहाँ से आप यहाँ पर कोई भी फ़ोटो को सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर आप इस फ़ोटो को सेलेक्ट कर लिए, आप जितने भी फ़ोटो को जो भी फ़ोटो है उसको क्रॉप कर सकते हैं या जो भी कर सकते करें। इसके मैं इसलिए क्रॉप कर दे रहा हूँ कि मुझे उतना ही। जैसे यहाँ से इसको क्रॉप करते हैं, क्रॉप करने के बाद देख सकते हैं इस इंटरफेस में आपको यहाँ पर दो दोस्तों मैं यहाँ सब पर बता देता हूँ, ये जो है आपके इस आइकॉन पर क्लिक करना है। इस आइकॉन पर जब क्लिक करते हैं, यहाँ पर इस आइकॉन पर ऊपर वाले पर जब क्लिक करते हैं तो इमेज साइज यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पर आप स्क्वायर साइज या प्रोफाइल प्रोफाइल पिक्चर साइज यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं, जो कि इस तरह से सेलेक्ट करने के बाद आप इसे जितने भी बड़े कर सकते हैं या छोटे कर सकते हैं, कोई भी फ़ोटो हो आप इसे यहाँ पर इस तरह से करने के बाद आप इसे स्क्रीनशॉट मार लें या यहाँ से सेव कर लें। इस तरह से सेव कर लेते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं दोस्तों इस तरह से जैसे ही आप इसे स्क्रीनशॉट मैं मार लेता हूँ, स्क्रीनशॉट मारने के बाद अब देख सकते हैं ये फ़ोटो को मैं यहाँ पर अपने WhatsApp में इस तरह से लगा सकता हूँ। कोई भी फ़ोटो हो आपको वहाँ जिस तरह से मैंने बताया उस तरह से आपको वह फ़ोटो को इस तरह से लेना है और यहाँ से आपको इस तरह से आपको सेलेक्ट करके इस तरह से आपको लगा देना है, जिस तरह से जितना यानी कि और भी वो फ़ोटो इंटरेस्टिंग हो जाएगा। तो आपको कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसी तरह से आपके WhatsApp को WhatsApp पर अपने फ़ोटो को लगा सकते हैं। हालांकि मैं ये नहीं लगाऊंगा, ये इससे डीपी लगाने का कोई रीज़न ही नहीं बनता, क्योंकि ये कॉल रिकॉर्डर लगा के डीपी में क्या होगा। तो बैक आते हैं इस तरह से, फिर बैक आते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको मालूम है कि यहाँ पर आप अपने WhatsApp पर यहाँ से किसी को कॉन्टैक्ट में सेव किए बगैर आप उसको मैसेज भेज सकते हैं। जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप किसी को भी मैसेज मैसेज उसके मोबाइल के किसी को भी आप मैसेज करना चाहते हैं तो सिंपली उसके मोबाइल में इस तरह से सेटिंग में आना है और इसको कोड को ओपन ओपन करना है। इस तरह से कोड को स्कैन कीजिएगा तो इस इस कोड को स्कैन करके कोई भी आपको मैसेज सेंड कर सकता है। कोई भी WhatsApp को इस कोड को स्कैन करके आप अगर किसी को ये कोड हो गया, किसी और किसी और को कोई मैसेज करेगा तो आपके यह कोड को स्कैन करके आपको मैसेज कर सकता है।
कॉन्टैक्ट में सेव कर सकता है। उसके बाद अगर आप किसी को सेव करना चाहते हैं तो स्कैन यहाँ से क्यूआर, उसके क्यूआर कोड को स्कैन कर सकते हैं। यहाँ पर ओके पर क्लिक करके आपके किसी के भी क्यूआर कोड को यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस तरह से स्कैन कर सकते हैं। तो ये हो गया बैक, और आप चाहते हैं उसके बाद हो गया अकाउंट। दोस्तों अकाउंट में आने से आपको देख सकते हैं यहाँ पर अकाउंट जो दिख रहा है, यहाँ पर प्राइवेसी दिख रहा है, तो प्राइवेसी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप प्राइवेसी पर क्लिक करते हैं तो देखते हैं दोस्तों यहाँ पर प्राइवेसी में लास्ट सीन दिखा हुआ लिखा हुआ है। दोस्तों यहाँ पर मैं बता दूं, ये लास्ट सीन करने के बाद आपको जिस भी कॉन्टैक्ट नोबडी करते हैं दोस्तों, ये सब आपको हंड कोई भी कुछ तो हल्का फुल्का मालूम होगा, इसीलिए मैं थोड़ा स्पीड में से बताता चलूँगा दोस्तों, और जो भी जो आपके लिए सूटेबल नहीं होगा मैं उसे स्किप करता जाऊँगा, क्योंकि दोस्तों अगर इसे और भी अच्छे से बताऊँगा तो लंबी हो जाएगी वीडियो। फिर भी आपको देखना है एज पॉसिबल मैं आपके जितने भी यूजफुल्स होंगे सारे मैं एक्सप्लेन करूँगा, और काफ़ी इंपॉर्टेंट सब भी है अभी मैं बताऊँगा। तो चलिए इस तरह से लास्ट सीन पर क्लिक करना है। अगर लास्ट सीन आप किसी को माई कॉन्टैक्ट या नोबडी कर देते हैं तो आप दूसरे का कोई आपका लास्ट सीन नहीं देख पाएगा और आप अगले आदमी का भी लास्ट सीन आप नहीं देख पाइएगा। दोनों तरफ से आपको मतलब ये लगा हुआ है, आप किसी को लास्ट सीन हाइड कर दीजिएगा तो आप दूसरे का भी लास्ट सीन नहीं देख पाइएगा। इसीलिए बेहतर करें कि आप एवरीवन करके रखें, कोई दिक्कत नहीं है। प्रोफाइल फ़ोटो को किसको किसको दिखाना चाहते हैं, आप चाहते हैं कि आपके कॉन्टैक्ट प्रोफाइल फ़ोटो देखें तो आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, आप चाहते हैं कोई आपके प्रोफाइल फ़ोटो ना देखे तो आप नोबडी कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर एवरीवन या कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अबाउट यहाँ पर दोस्तों अबाउट यह होता है, जैसे यहाँ पर आपको थोड़ा सा बैक आके बताता हूँ, ये जो मेरा यहाँ पर उर्दू में कुछ दिख रहा है, यहाँ पर उर्दू में जो लिख रहा है ये अबाउट हो गया दोस्तों। अब इस अबाउट को चाहते हैं कि आपके इस अबाउट को कोई ना देखे तो सिंपली आप यहाँ पर अबाउट माई कॉन्टैक्ट नो या नोबडी कर सकते हैं। स्टेटस चाहते हैं कि आपके कोई कॉन्टैक्ट देखे या कोई कॉन्टैक्ट के अलावा देखे या जिसके साथ शेयर करे वह देखे, तो आप वह यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं अपने कॉन्टैक्ट को दिखाने तो कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं आपके कॉन्टैक्ट के अलावा कोई और पर्सन देखे तो आप यह सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि जो पर्सन के साथ मैं स्टेटस शेयर कर रहा हूँ तो उसे शेयर कर सकते हैं। यहाँ पर इस पर क्लिक कर देना है और उस पर्सन को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। इसे सेलेक्ट करने के बाद मैं अब इसे भी दिखाऊंगा, तो इसको दिखाने के लिए अब मैं भी जो भी स्टेटस लगाऊंगा ओनली यही देख सकता है और उसके अलावा कोई नहीं देख सकता है। तो इस तरह से मैं डिस्कार्ड कर दूंगा। उसके बाद यहाँ से बैक आना है। बैक आने के बाद यहाँ पर रीड रिसिप्ट, यहाँ पर दोस्तों ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट सेटिंग है जो आपको मालूम नहीं होगा। रीड रिसिप्ट ये है, if you turn off you won't send और रिसीव रिसिप्ट। मतलब जब आप किसी को मैसेज भेजते हैं तो पहले आपको उसका डाटा ऑन नहीं रहता है तो सिंगल टिक, अगर उसका डाटा हुआ यानी नेट ऑन रहता है और वह आपके मैसेज को नहीं व्यू करता है तो वहाँ पर एकदम ब्लू टिक, मतलब यहाँ पर दो टिक दिखता है जो कि आपके ब्लैक होते हैं, मतलब जो भी कलर के रहें ब्लू टिक रहते हैं।
जब आप उनके मैसेज वह सीन कर लेते हैं तो आपके ग्रीन टिक डबल टिक दिखते हैं। तो दोस्तों आप चाहते हैं कि उसके मैसेज को आप देख भी लें और आपको वहाँ पर ब्लू टिक उसके फ़ोन में जाए भी ना, तो आप इसको ऑन कर सकते हैं। आप चाहते हैं किसी को मैसेज को देख लें और आप ब्लू टिक ना लगाएं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं। ध्यान रहे दोस्तों, कंडीशन यह भी है, आप अगर ऐसा करते हैं तो आपको भी कोई मैसेज भेजेगा तो आप भी, अगर आपके भी मैसेज कोई देख लेगा, आप किसी को भी मैसेज करेंगे तो आपके भी कोई मैसेज देख लेगा तो आपको भी वहाँ पर ब्लू टिक नहीं शो होगा। इसीलिए बेहतर है कि आप यही रखें। तो उसके बाद ग्रुप है, ग्रुप में एवरीवन, यहाँ पर आप सेंड कर, यहाँ पर आप सेलेक्ट करके लगा सकते हैं ग्रुप, यानी कौन-कौन आपको ग्रुप में ऐड कर सके। तो यहाँ पर आपको सिंपली आपको समझ में आ रहा है कि कॉन्टैक्ट माई कॉन्टैक्ट एक्सेप्ट वो डन कर सकते हैं। उसके बाद लाइव लोकेशन, यहाँ से आप अपने लोकेशन को शेयर, शेयर कर सकते हैं। खैर आपको लोकेशन शेयर नहीं करना, ये इंपॉर्टेंट। ब्लॉक्ड कॉन्टैक्ट, यहाँ पर आप जब किसी को ब्लॉक करते हैं वो यहाँ से आपको शो होगा। अगर आप किसी को ब्लॉक करना चाहते हैं तो सिंपली यहाँ पर आके आप ब्लॉक कर सकते हैं। उसके बाद आपको बैक आना है, यहाँ पर आपके सिक्योरिटी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप सिक्योरिटी पर क्लिक करते हैं, यहाँ से आप इसे शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, यानी ये दोस्तों ये जो है ये पर यहाँ पर पहला ये बता दूँ, WhatsApp secure our conversation into encryption, this means your WhatsApp call and status update between you. या WhatsApp दावा कर रहा है कि आप जो भी बातचीत करते हैं, जो भी कन्वर्सेशन आप टू पीपल्स के बीच होता है, वो कोई भी और आपके WhatsApp को नहीं देख सकेगा, वह आपके मैसेज को नहीं देख सकेगा, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट WhatsApp की सेटिंग है। इसी के इसी के चलते तो WhatsApp आज इतने पूरे विश्व में माहिर हैं, पूरे विश्व में नंबर वन मतलब मैसेंजर ऐप है, जिससे कि लोग ट्रस्टेबल है, जिससे वो मैसेज सेंडिंग करते हैं। तो कोई भी बिजनेस रिलेटेड कोई भी मैटर हो तो इस पे करने से आपके जो हैं वो मैसेज सेव रहते हैं। यहाँ पर सो, सो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन, जब इसे दोस्तों आप ऑन कर देते हैं, टर्न ऑन, जब इसे टर्न ऑन कर देते हैं तो जब आपके जब आपके कॉन्टैक्ट के कोई भी पर्सन WhatsApp डिलीट कर देता है, फिर से WhatsApp इंस्टॉल करके फिर उसी नंबर पर WhatsApp बनाकर WhatsApp यूज करता है, तो आपको एक मैसेज के रूप में आता है, यानी कि फलाना कॉन्टैक्ट सिक्योरिटी कोड चेंज्ड। आपको उसके नीचे में दिखता होगा कि ये कॉन्टैक्ट का सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, तो वह यही सेटिंग के कारण होता है। आप ध्यान से देख लें दोस्तों, बहुत सारे लोग सोचते हैं कौन सिक्योरिटी कोड चेंज हो गया, सिक्योरिटी एकदम अचानक परेशान हो जाते हैं, तो ये कुछ परेशान होने की बात नहीं है, यानी वह WhatsApp अपने डिलीट करके इंस्टॉल करके फिर से यूज कर रहा है। तो यहाँ पर आपको शो सिक्योरिटी नोटिफिकेशन ऑन होता है। टू स्टेप वेरिफिकेशन, अब भी चाहते हैं कि WhatsApp आपके हैक ना हो या WhatsApp को टू स्टेप में वेरीफाई करना चाहते हैं, जैसे ही आप कोई भी नंबर डालकर WhatsApp में एक ही स्टेप में आप कोड आता है और WhatsApp आपका ओपन हो सकता है। तो आप चाहते हैं WhatsApp आप सिक्योर बनाना और आप चाहते हैं टू स्टेप वेरिफिकेशन WhatsApp में लगाने के लिए, तो आपको सिंपली ये करना है। इससे क्या होगा, आपके पिन वेरिफिकेशन रिक्वायर पिन, जब आप इसे पिन आप जनरेट कर लेंगे तो फिर यहाँ पर आपको बहुत मतलब दो स्टेप में आप ईमेल भी आपको डालना पड़ेगा, ईमेल पर कोड आएगा या आप पिन भी डाल सकते हैं। उसके लिए आपको इनेबल पर क्लिक करना होगा और वह आपको पिन डालना होगा जो कोड आएगा। तो सिंपली इसे बैक कर देना है आपके, लेकिन मोस्ट काम का है आप वहाँ से। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर चेंज नंबर है, तो यहाँ पर आप नंबर चेंज कर सकते हैं। इस पर क्लिक करके यहाँ पर आप चेंज नंबर कर सकते हैं। नंबर चेंज यानी WhatsApp को डिलीट किए बगैर आपका नंबर चेंज हो जाएगा। जो आपका पुराना मोबाइल नंबर है सिंपली वो आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद जो आपका नया नंबर है उसको डाल देना है। यहाँ पर आपको नेक्स्ट कर देना है, नंबर चेंज हो जाएगा। अगर होगा तो ओटीपी आएगा, जो नंबर आप नया चेंज नया लगा रहे हैं उस पर ओटीपी आएगा तो ओटीपी डाल देना है। खैर मुझे नहीं लगता कि ओटीपी आएगा। उसके बाद रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ से रिक्वेस्ट इन्फो पे यहाँ पे दोस्तों ये जो दिख रहा है रिक्वेस्ट इन्फो रिपोर्ट, यहाँ से आप देख सकते हैं। यहाँ पर आपको दूसरा चीज़ आ रहा होगा रिक्वेस्ट इन्फो, यहाँ पर कुछ आ रहा होगा, मतलब ये जो यहाँ आ रहा है इसकी ये तीन दिन के बाद आता है। यहाँ पर जो भी आ रहा है तो सेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, यानी ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अगर आप भी चाहते हैं कोई किसी से क्या बातचीत किया है क्या है कुछ भी आप चाहते हैं कि आप जितने भी आपके चैट हैं वो सारे चैट आप एक जगह ले लें, जितने भी कॉन्टैक्ट से आपने चैट किया है या वीडियो या ऑडियो जो भी है आपका, उसके लिए यहाँ पर सिंपली कर देना है। तीन दिन बाद आपके इस पे मैसेज आ जाएगा कि your report will be ready to about three D you will few download. अब इसे मैं यहाँ से डाउनलोड कर सकता हूँ। इसे डाउनलोड करने रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट सेंड और फिर से वो वर्क हो गया। अब यहाँ रेडी अक्टूबर, यहाँ से मैं इस तरह से सेंड कर दिया हूँ। अब यह आठ अक्टूबर को, आज यहाँ के फाइव तीन दिन में आता है, तो आठ अक्टूबर को यहाँ पर रेडी हो जाएगा। मैंने क्या क्या चैट किया है, क्या मैं ये ऑडियो भेजा हूँ, क्या वीडियो भेजा हूँ, मतलब यही सब यहाँ पर आ जाएगा। तो ये कोई जी जो लोग नॉर्मल यूजर है उसको कोई ज़रूरी नहीं है, तो यहाँ से बैक आ सकते हैं। उसके बाद आप लेकिन देख सकते हैं दोस्तों, जब यहाँ पर आएगा तो सिंपली आप उसे डाउनलोड करके आप अपने जीमेल पर सेंड करके देख सकते हैं। जो जो आप जिसको जिसको चैट भेजे हैं वो आप देख सकते हैं। उसके बाद डिलीट माई अकाउंट, यहाँ से आप अपने WhatsApp अकाउंट को डिलीट कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग है, यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। उसके बाद बैक आना है, उसके बाद यहाँ पर चैट में आना है। चैट में आने के बाद आपको सिंपली करना क्या है, यहाँ पर आप अपने थीम चेंज कर सकते हैं, यहाँ पर वॉलपेपर लगा सकते हैं एंड इंटर की सेंड योर मैसेज। मैं दोस्तों मैं यहीं पर स्किप करता हूँ और मैं इससे अगले वीडियो, इससे आगे के वीडियोस को मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। और आपको मैं इस वीडियो, अब इससे यहाँ पर यहाँ से लेकर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, इसीलिए मैं वीडियो को स्किप करता हूँ। यहाँ से ये चैट नोटिफिकेशन और डाटा स्टोरेज और हेल्प के वीडियो अगले वीडियो में दोस्तों अच्छे से एक्सप्लेन किए जाएंगे। आप उस वीडियो के लिए वेट करें, या जब उस वो वीडियो आएगा तो मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ, आप इस वीडियो के जाके डिस्क्रिप्शन में भी चेक कर सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक दोस्तों गुड बाय।
They say you're only young once, young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for, we live for, we live for.